ठीक है, ऐसा हम लोग क्यू एन ए सेशन सभी कोशिश करेंगे कि एटलीस्ट संडे और सैटरडे इसको कंटिन्यू रखें। आज का जो ये पर्सनल जो क्यू एन ए सेशन है, इस क्यू एन ए सेशन में आप अपने कैरियर से रिलेटेड गाइस कुछ भी पूछना हो तो पूछो। फिलहाल मैं आपको यहाँ पर गुरुकुल के बारे में बताने आया हूँ, ठीक, काफ़ी गुरुकुल के अपने ओल्ड स्टूडेंट्स भी यहाँ पर हैं और न्यू स्टूडेंट्स भी ऑलरेडी यहाँ पर हैं और कुछ नए भी लोग रहेंगे। तो एक तो गुरुकुल के बारे में समझेंगे, बट उसके अलावा आपके कोई भी डाउट्स है कि मैं ये कर रहा हूँ, मेरे लिए क्या बेहतर हो सकता है, ठीक है। आपको जो भी सजेशन मिलेगा वो एकदम जेन्युइन तरीके से, जैसा मैं हमेशा आपके साथ रहता हूँ कि जो आपके लिए बेस्ट है वही बताऊंगा आपको। तो आप चाहे तो उसके रिलेटेड भी क्वेरीज कर सकते हैं। यहाँ पर हैंड रेज का ऑप्शन है, तो आपको बीच में कुछ भी आएगा कि सर ये मेरे को जानना है तो हैंड रेज कर लेना, मैं आपको खुद ही बोल दूंगा कि आप अपना माइक ऑन कर लीजिएगा। ऐसे करके बना हुआ है, आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर। तो जब आपको लगे कि सर मेरे को ये पूछना है तो जस्ट उसको ऑन कर लेना, आपका क्लियर हो जाएगा। उसके मैं आपको बोल दूंगा आप माइक ऑन कर लेना। उसके अलावा यहाँ पर चैट बॉक्स है, चैट बॉक्स में जो भी आपके प्रश्न रहे वो प्रश्न आप आराम से पूछ सकते हैं और कोशिश करूंगा कि आपके प्रश्न का प्रति उत्तर सही रूप से प्रदान हो जाए आप तक। एक क्वेश्चन इन्होंने पूछा हुआ है कि sir recommendation good advice for the structure and BIM software, Nitish Gaur बोल रहे हैं, ठीक है। तो नीतीश गौर आप क्या बोलते हैं, थोड़ा सा अगर आप अपना बैकग्राउंड बताएंगे तो मैं थोड़ा और अच्छा आपको बता पाऊंगा डेप्थ में। क्या बात है, अरमान भी आ गए हैं। और तुम देखो क्या होता है कि आपको इंडस्ट्री में अगर एंट्री करना है स्ट्रक्चर्स में या BIM में, काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि स्ट्रक्चर्स में जाऊं कि BIM में जाऊं। तो इसका सबसे अच्छा तरीका आपको बताता हूँ समझने का तरीका फॉर स्टडी। नहीं तो इसमें स्टडी में भी देखो कैसे आप अपने आप को चेक कर सकते हो कि मेरे लिए सही है कि नहीं, क्या सही है मेरे लिए। सबसे बेस्ट तरीका है गाइस, अगर आपको जानना है कि मैं स्ट्रक्चर्स चूज करूँ या BIM, तो अगर आपका मैथमेटिक्स टर्म्स अच्छा है, ठीक है, अगर आपका मैथमेटिक्स टर्म्स अच्छा है लाइक सोम, लाइक आपका जो मैथमेटिक्स था, ठीक है, लाइक आपका आरसीसी है, ठीक है, अगर आपका ये टर्म्स अच्छा है ना फॉर श्योर कि आपके लिए स्ट्रक्चर सबसे अच्छा टर्म्स हो सकता है, ठीक है। कभी भी याद रखो यही कॉन्सेप्ट हर जगह अप्लाई होगा। और क्या बोलते हैं, अगर आपने ऑलरेडी सीखा है स्ट्रक्चर्स तो उसको थोड़ा सा ब्रशअप करके आराम से स्ट्रक्चर्स में आप जॉब सर्च करिए। स्ट्रक्चर्स में थोड़ा सा कंपटीशन आज के टाइम पे ज़्यादा हो गया, ठीक है। और जिसको लॉन्ग टर्म में अपना जॉब का, अपना खुद का ही कुछ करना है उसको तो दोनों सीखना पड़ता है। और अगर ऐसा कोई है जिसको लगता है कि यार क्या बोलते हैं, मेरा स्ट्रक्चर टर्म ज़्यादा अच्छा नहीं है, मैथमेटिक्स टर्म ज़्यादा अच्छा नहीं है, इसका मतलब है कि गाइज फिर आपका दिमाग पक्का क्रिएटिविटी की तरफ है। कहाँ है? क्रिएटिविटी की तरफ है और ये फिक्स है। जैसे कि यहाँ पर हमारे एक ओल्ड स्टूडेंट नितिन यहाँ पर है, ठीक है, तो Nitin is there, yes is there. तो अभी नितिन का मैंने जब नितिन मेरे साथ ट्रेनिंग में आए तो ये स्ट्रक्चर्स की ट्रेनिंग में आए, बट uh, मैंने इनके जब स्ट्रक्चर्स के काम को देखा तो मेरे को तुरंत ऑब्जर्व हुआ कि यार ये स्ट्रक्चर्स के लिए बंदा नहीं बना हुआ है।
ये पक्का इसकी क्रिएटिविटी बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छी क्रिएटिविटी। और क्या बोलते हैं, उसके बेसिस पे मैंने इसको क्लियर किया कि भाई तुम स्ट्रक्चर्स के जगह पे BIM में अच्छा कैरियर बनाओगे। इसने मेरी बात मानी, इसने तुरंत BIM में अपने लर्निंग स्टार्ट किया एंड यू कांट बिलीव इतना अच्छा BIM में इसने परफॉर्म किया, बट किसी कारणवश उसका लैपटॉप ख़राब हो गया तो बेचारे का थोड़ा काम लास्ट में गड़बड़ हो गया, बट इट्स ओके। कुछ मिला के उसको ये क्लियर हो गया कि मेरे लिए बेहतर क्या है, तो इसके लिए फिक्स है कि इसके लिए सबसे अच्छा है BIM, ठीक है। लेकिन यही चीज़ अगर इसका मैथमेटिक्स अच्छा रहता है, एक लड़का है अभी सत्यांशु करके है, उसका भी जस्ट जॉब लगा है, आ, तो आप लोगों ने शायद अगर यूट्यूब कम्युनिटी वगैरह देखा होगा तो उसमें देखा होगा, तो उसका ना लाइक मैथमेटिक्स टर्म ही अच्छा था, तो मैंने उसको स्टार्टिंग से ही बोला था स्ट्रक्चर, वो कंटिन्यू किया और स्ट्रक्चर्स में उसने जॉब भी पाया। बनारस का है, अच्छा स्टूडेंट है, तो उसने स्ट्रक्चर्स में अपना जॉब कंटिन्यू किया। चलिए अभी सभी लोग आ गए हैं लगभग, अगर मेरे ग्रुप के लोग हैं तो प्लीज़ आप अभी लिंक मत शेयर करना, जितने लोग आ गए हैं इसमें शुरुआत करते हैं, क्योंकि बीच बीच में टिन टिन होता रहेगा तो मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। ओके, सबकी एंट्री हो चुकी, प्लीज़ अभी लिंक मत शेयर करिए, जो लोग हैं कोई मत करिए लिंक शेयर, क्योंकि लिंक शेयर करेंगे बीच में डिस्टर्ब होता रहेगा, मज़ा नहीं आएगा। चलिए सेशन की स्टार्ट करते हैं। सबको गुड इवनिंग, बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोग आए। कोशिश करूंगा कि ऐसा ही क्यू एन ए मैं कंटिन्यू करूँ हर एक हफ्ते, बट मैं प्रॉमिस नहीं करूंगा तब तक जब तक मैं चार पाँच ना कर लूँ। मैं खुद हैबिचुअल होना चाहिए उसके लिए मेरे खुद भी। तो गाइस पहले तो आपको एक छोटी सी सूचना देनी है कि आपके स्ट्रक्चर्स की गुरुकुल की जो न्यू बैच है वो स्टार्ट हो रही है आपके 20 अक्टूबर से, इसी 20 अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है। आज 15 है, लगभग 5 दिन के बाद या चौथे दिन के बाद पांचवें दिन। उसके बाद एक और जरूरी सूचना ये है कि 1 नवंबर से आपकी BIM की बैच स्टार्ट हो रही है। अगर आपको लगता है कि सर मुझे को BIM में करियर बनाना है, आ जाइए, <clears throat> BIM is the best for you. तो आप BIM में अपना करियर बना सकते हैं, स्ट्रक्चर्स वाले अपना स्ट्रक्चर्स में करियर बना सकते हैं। बट मैं आपको एक सजेशन दूंगा कि करियर का चुनाव हमेशा इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग करो। If you feel interested for anything then only try to make your career in that industries. If you feel कि यार आ, क्या बोलते हैं, मेरा मैथमेटिक्स टर्म बहुत अच्छा है, like I like to do the SOM, I like to do the RCC, I like to find the C S S F D B M D deflection and क्या बोलते हैं, मुझे मैनुअल करता हूँ तो मुझे बहुत मज़ा आता है। तो if you like, if you think like that, तो बेटर फॉर यू इज to try to choose, ठीक है, uh, क्या बोलते हैं, uh, पैसा कहाँ ज़्यादा है, ओके ठीक है, पैसा है, आ, क्या बोलते हैं, सबसे ज़्यादा अगर पैसे की बात करेंगे तो आज के टाइम में देखिए पैसे के लिए अगर आप बात करें तो BIM इंडस्ट्री में ज़्यादा पैसे हैं, नो डाउट। उसका रीज़न बताता हूँ, क्योंकि अभी BIM एक ऐसी इंडस्ट्री है इंडिया के अंदर जिसका एक्सप्लोर अभी भी काफ़ी ज़्यादा बचा हुआ है। लगभग 50 टू 60% मार्केट ही अभी तक BIM पकड़ पाया है। अभी भी 40% मार्केट पूरा खाली है BIM के लिए। तो BIM में अभी के लिए ज़्यादा पैसा है, नो डाउट।
बट अगर फ्यूचर में अपना काम करके पैसा बनाना है तो the structures is the best. अब आपको स्ट्रक्चर्स की तरफ अपना रुझान रखना चाहिए और फिर आपको ये बीस अक्टूबर ले। और सबसे बड़ी बात यह कि स्ट्रक्चर्स में क्या होता है कि स्ट्रक्चर्स में लॉन्ग टर्म में आप बहुत पैसा कमाते हो। उसका मेन रीज़न क्या रहता है, आप खुद के प्रोजेक्ट्स लेते हो, अच्छी अच्छी कंपनी को अप्रोच करते हो, आपके कॉन्टेक्ट्स बढ़ते चले जाते हैं। तो structure engineer is just like a lawyer, जितने क्लाइंट्स बढ़ेंगे आपके उतना ज़्यादा आपका पैसा बढ़ता चला जाएगा। इसका डोमेन कुछ इस तरीके से चलता है। BIM का थोड़ा सा ऐसा है कि उसमें ऑफिस जॉब ज़्यादा रहती है, स्टार्टिंग में आपको अच्छा पैसा मिलेगा, एंड में भी अच्छा पैसा मिलेगा, बट करंट मार्केट जो है वो BIM का बहुत ज़्यादा है। BIM में लोग अगर थोड़ा भी अच्छा पोर्टफोलियो बना चुके हैं और अच्छे से अप्लाई कर रहे हैं, कम्युनिकेशन अच्छा है, कोई ना कोई कंपनी उठा ले रही है। एग्जाम्पल के तौर पे आप हमारे स्टूडेंट्स को ही देखते होंगे। तो BIM में ज़्यादा सिलेक्शन हो रहे हैं कंपेयर टू स्ट्रक्चर्स, बट हाँ स्ट्रक्चर्स वाला एक अच्छा बिजनेस स्टेब्लिश कर सकता है और लॉन्ग टर्म में जो दोनों के लिए एक्सपर्ट है उसका सबसे ज़्यादा ग्रोथ है। चलिए जी, आज क्यू एन ए ही है तो आप हैंड रेज कर सकते हैं कि मेरा ये सर प्रश्न है, आप आराम से प्रश्न पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। रही बात कि अपने स्ट्रक्चर्स में हम लोग क्या पढ़ते हैं, BIM में क्या पढ़ते हैं, उसका सिलेबस आप जिस भी ग्रुप में ज्वाइन है उस ग्रुप में भेज दिया जाएगा। आराम से आप देख लेना कि स्ट्रक्चर्स में सर क्या पढ़ाते हैं, BIM में क्या पढ़ाते हैं। थोड़ा सा आपको एक बार रूबरू भी कर देता हूँ, फिर आपके क्वेश्चन आंसर लेते हैं। चलिए, सबसे पहले हम वैसे लास्ट वीक में मैंने आपको दिखाया था, कई लोग इसमें से सेशन में अटेंड किए थे, और बट मैं आपको इस वीक भी थोड़ा सा दिखा देता हूँ। जैसे कि आ, क्या बोलते हैं, आप अगर बात करें BIM का, तो अपना BIM का जो एक ब्रीफ सिलेबस है, I think yes this one, ठीक है, तो आपको ये ग्रुप में मिल जाएगा, डेप्थ में आप पढ़ लीजिएगा कि BIM में सर क्या क्या पढ़ाते हैं। वैसे हमारा एम ये होता है कि इंडस्ट्री क्या क्या पूछ रही है वो वो हम पढ़ें, ठीक है। एक सिलेबस के तौर पे आपको दिखाना जरूरी इसलिए है कि आपको घर पे बताना पड़ेगा हम पढ़ेंगे क्या, बट मेरा एम है अगर आप मेरे पास आ रहे हैं तो ऐसा कुछ भी न बचे कि आपके BIM के इंटरव्यू में पूछा जाए और आपको पता ना हो, ठीक है। मेरी कोशिश यही रहेगी जो भी पूछा जाए आप बता देंगे, आप बता सकें, ठीक है। ओके, तो गाइस ये है BIM का सिलेबस, एक नज़र आप रख लीजिए इसमें क्या क्या हम लोग पढ़ेंगे। एक्सप्लेन इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि लास्ट वीक भी किया था, तो आपको ग्रुप में भेज दूंगा, आप पढ़ लीजिएगा कि सबसे पहले ऑटोकैड की ट्रेनिंग आपकी होगी, ऑटोकैड के बाद आपकी revit की ट्रेनिंग होगी, revit के बाद आपका इसमें कुछ कॉन्सेप्ट LOD है, 2D 3D 4D है, वॉक थ्रू है, स्कैन टू बीम है, पॉइंट क्लाउड है, स्मार्ट बिल्डिंग है। फिर revit स्ट्रक्चर्स की ट्रेनिंग होगी जो आपके सामने दिख रहा है, वर्क सेट है, रिटेनिंग वॉल है, शियर वॉल है, ये सब चीज़ों का। फिर mep की ट्रेनिंग होगी आपकी जो सामने आपके दिख रहे हैं। फिर इसके बाद आपकी टेकला की ट्रेनिंग होगी डेप्थ लेवल पे, जिसमें पीवी मेंबर्स के बारे में, ट्रसेस के बारे में और रेनफोर्समेंट डिटेलिंग्स के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, जीए ड्राइंग के बारे में, ये सब आप पढ़ेंगे।
टेकला के बाद आप navisworks की ट्रेनिंग करेंगे। navisworks के बाद आप क्या बोलते हैं, थ्री डैश मैक्स है, उसके बाद स्केचअप है, उसकी ट्रेनिंग करेंगे। इस तरीके से। प्लस उसके बाद आपको जो एक्स्ट्रा नॉलेज मिलेगा, एक्स्ट्रा नॉलेज की डायनमो क्या है, रिकैप क्या है, BIM की हिस्ट्री क्या है, BIM में कौन कौन सी प्रोफाइल में जॉब करना होता है, एचआर इंटरव्यू की पूरी प्रिपरेशन, जिसमें आप सबको पता होना चाहिए कि हर वीक मतलब हर फ्राइडे को आपका मॉक इंटरव्यू होता है, जिसके अंदर एचआर प्लस टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं। हर पंद्रह दिन पर आपका कैट टेस्ट होगा, जिसमें आपको क्या बनवा सकते हैं इंटरव्यू में वो आपके लिए ड्राइंग्स दी जाएंगी, एक टाइम पीरियड दिया जाएगा, उस टाइम पीरियड में आपको बनाना रहेगा। तो टेकला, स्केचअप, ये सब चीज़ें नॉलेज के अलावा इसके बाद एडवांस में एस्टिमेशन कैसे कर सकते हैं, डेंसिटी कैसे फाइंड कर सकते हैं, बीम के कौन कौन से मार्केट में और सॉफ्टवेयर हैं, इसके अलावा फ्यूचर क्या है बीम का, फोर डी सिमुलेशन क्या है, वर्क शेयरिंग क्या है, ये सारा कुछ आप पढ़ते हो, ये सब आपके गुरुकुल में आ जाएगा। और इसके लिए आपको ये उचित नंबर ये दिया हुआ है। इसके अलावा हमारे टीम का एक नंबर है, अगर मैं नहीं उठा पाया किसी कारण या व्यस्तता की वजह से क्लास वगैरह में हूँ तो ये मेरे टीम का नंबर मैं ग्रुप में भेज दे रहा हूँ, आप लोग चाहे तो नोट कर लीजिए, चाहे तो आ, क्या बोलते हैं चैट बॉक्स देख के कॉपी कर लीजिए, जैसा भी आपको उचित लगे कर लीजिए। चाहे मुझे कॉल कर लीजिएगा, या फिर अगर मैं नहीं उठा पाया, अगर मैं क्लास वगैरह पे हूँ तो मेरे टीम को कॉल करिएगा, उनका तो ड्यूटी है, वो आपको प्रॉपर गाइड कर देंगे। अब इसके बाद रही बात स्ट्रक्चर्स की इंटर्नशिप में, तो उसका भी सेम सिलेबस आपके सामने है, जिसमें आप ऑटोकैड से स्टार्ट करोगे, उसके बाद स्टैट प्रो पढ़ोगे, बहुत सी चीज़ें स्टैट प्रो में है, फिर ई टैप्स के बारे में पढ़ोगे, फिर ई टैप्स के बाद इसमें डायनेमिक एनालिसिस के बारे में पढ़ोगे बहुत डेप्थ लेवल पे, फिर उसके बाद आप एडवांस concrete design के बारे में पढ़ोगे, स्ट्रक्चर डायनेमिक्स के बारे में पढ़ोगे, और फिर उसके बाद हाई राइज स्ट्रक्चर्स के बारे में पढ़ोगे, और उसके बाद एक्स्ट्रा नॉलेज। थोड़ा जल्दी बता रहा हूँ क्योंकि लास्ट में मैंने बताया था, लास्ट मॉक ओ सॉरी अपना जो लास्ट सेशन हुआ था उसमें मैंने डिटेल में इसको बताया था कि क्या क्या पढ़ेंगे। अगर आपके पास नहीं है वो जानकारी तो आज के मैंने उसमें वीडियो भी डाल दिया यूट्यूब पर, तो आप देख सकते हैं। चलिए अब आपके क्यू एन ए फटाफट लेता हूँ, क्योंकि कई लोग सोच रहे होंगे सर मेरे क्वेश्चन सॉल्व कर दो, ठीक है। Okay, let's start the Q and A first. लो भैया कुछ लोग अभी आ रहे हैं, सर क्या मैं ठीक है, एक एक करके क्यू एन ए करते हैं। सबसे पहले क्यू एन ए रखते हैं, या क्या बोलते हैं, अरुण सैनी कुछ पूछना चाह रहे हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं फिर आगे चलते हैं। यस अरुण सैनी बोलिए।
Hello.
Hello, yes Arun,
Good good evening sir ji.
good evening ji, good evening.
Sir जी मैंने डिप्लोमा किया हुआ है सर जी civilengineering में।
ओके,
और मैंने बीटेक स्टार्ट किया है जी अभी।
अच्छा,
एक साल अ, मतलब एक थर्ड थर्ड सेम में हूँ मैं।
करेक्ट।
और मैंने सर जी स्ट्रक्चर कंसल्टेंट के पास एक साल जॉब की है सर जी।
ओके, ड्राफ्टिंग के तौर पे।
ड्राफ्टिंग पे भी और डिजाइनिंग पे भी। मैं स्लेट फुटिंग एक्सेल में design करता था जी।
ओके।
और भी अ, मतलब ज्योमेट्री वगैरह और भी लोड वगैरह सब कुछ कंप्लीट करके देता था, लेकिन जो सर चेंज करते थे वो सर अपनी मर्जी से चेंज करते थे।
हाँ। करेक्ट।
ठीक है जी। और ना सर जी मतलब म- अब मेरा एक्सीडेंट वो है जी, मेरी टांग टूट रखी है जी। मैं घर पे हूँ अभी इस टाइम।
ओके।
और मैं अब मतलब कि नॉर्मल फेस में आ चुका हूँ जी, मतलब मैं अब।
क्वेश्चन क्या है तुम्हारा?
क्वेश्चन ये है जी मेरा कैरियर मैं अब क्या करूँ सर जी अब।
ओके, तुम अभी थर्ड ईयर कंटिन्यू हो और तुम्हारा एक्सीडेंट हो गया, राइट?
हाँ जी, मैं मैं वैसे कॉलेज में नहीं जाता, नॉन अटेंडिंग है जी।
ओके, बट अभी जॉब तो नहीं करोगे कि जॉब करोगे अभी करंट में?
जॉब करना चाहता हूँ सर जी मैं मैं क्योंकि मेरे फादर भी नहीं है और मेरे कल्ली मदर है और घर का गुजारा नहीं चल रहा अभी।
Okay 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 okay. देखिए अभी मैं आपको जो बताता हूँ अरुण, आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा कि आप BIM में अपने कैरियर को डेवलप करें दोस्त। उसका रीज़न बताता हूँ, क्योंकि अगर आप डिप्लोमा होल्डर हैं तो तुरंत आपको जैसे जॉब करनी है तो डिप्लोमा होल्डर के लिए कोई भी एक अच्छी कंपनी स्ट्रक्चर्स पे नहीं रखेगी आपको, ठीक है। ये आपको बुरा लग सकता है बट ये फैक्ट है। आ, क्यों? क्योंकि स्ट्रक्चर्स पे वो एलिजिबल ही नहीं होते हैं। मिनिमम डिग्री तो चाहिए ही चाहिए होता है स्ट्रक्चर्स की ओपनिंग के लिए, बट BIM की ओपनिंग के लिए B diploma is the minimum eligibility. तो अगर आप BIM में अपने कैरियर को बनाते हैं तो आप 110% श्योर हो जाइए कि आप अगर जॉब पे जाएंगे तो आपको BIM की कंपनी हायर कर लेंगी। प्लस BIM में आपको वर्क फ्रॉम होम भी मिलने का चांस है। मेरे पास दोनों बैच चल रही है, मेरे को बताने में मैं आपको स्ट्रक्चर ही बता सकता हूँ, बट आप याद रखिए अगर आप डिप्लोमा होल्डर हैं तो आप सोचिए ही मत स्ट्रक्चर्स के लिए, आप BIM के लिए स्टार्ट करिए। जब आपकी डिग्री हो जाए तब आप स्ट्रक्चर्स की तरफ मूव ऑन कर सकते हैं और फिर स्ट्रक्चर्स में आप करियर बनाइए तो बेहतर रहेगा आपके लिए दोस्त।
सर मैंने एक्सपीरियंस भी है और सर आपकी मतलब जो ऑल इन वन थी वो स्ट्रक्चर की वो भी ज्वाइन किया हुआ सर जी मैंने, मतलब काफी पढ़ा है उसके अंदर भी। तो मैं ये सारा नॉलेज नॉलेज भूल जाऊंगा सर जी मैं।
ओके, देखो आ, नहीं उसमें भूल नहीं जाओ, उसको क्या करो, वो नॉलेज को अपने पास रखो, कोई बुराई नहीं है उस नॉलेज को रखने में।
मतलब कैलकुलेशन।
स्टैट प्रो का नॉलेज है तुमको, तुम ऑलरेडी स्ट्रक्चर कंसल्टेंट के पास काम किए हो, that is all, all things are well. But अभी करंट सिनेरियो जो तुम्हारा है उसके हिसाब से if you want to do the job तो तुम्हें BIM को एक्सप्लोर करना पड़ेगा। उसी ऑल इन वन में देखो एक revit का इंडिविजुअल लास्ट में कोर्स है, आ, उसमें से तुम चाहो तो पढ़ सकते हो, तुम उसी से जॉब चाहो तो क्रैक कर लो, पर्याप्त है वो कंटेंट जितना है। और जो उसमें क्वेश्चन पूछेंगे तुम बोलोगे तो हम तुमको क्वेश्चन प्रोवाइड कर देंगे, उसका कोई चार्ज नहीं है, जस्ट तुम पढ़ना चाहो तो पढ़ो, ठीक है। क्वेश्चन आंसर पढ़ लोगे और आप
जी सर, लेकिन सर कोई मतलब कुछ पता नहीं उसके अंदर मुझे revit के अंदर भी होता मतलब बीम का कुछ पता नहीं ना जी मुझे।
वो आ, आप ऑल इन वन का जो revit सेक्शन है उसको पढ़ना स्टार्ट कर दो, ऑटोमेटिक गाइडेंस मिल जाएगा।
ठीक है,
सर मतलब कितनी सैलरी तक लग जाऊंगा जी मैं?
अब वो डिपेंड करता है तुम्हारा कम्युनिकेशन कैसा है। अगर तुम्हारा कम्युनिकेशन अच्छा है, अगर तुमने किसी एक एमएनसी के अंदर इंटरव्यू फोड़ लिया तो थर्टी तो एक नॉर्मल पैकेज है, ठीक है, थर्टी थर्टी फाइव और मोर देन दैट. बट अगर आपकी कम्युनिकेशन अच्छी नहीं है, क्योंकि बीआईएम में कम्युनिकेशन का बहुत बड़ा रोल है, सबको क्लियर कर दे रहा हूँ, आप ट्रेनिंग नहीं ले रहे हो उससे पहले बता दे रहा हूँ, अगर आपका कम्युनिकेशन अच्छा नहीं है और तब आप बहुत छोटी लेवल कंपनी में काम करेंगे, वहाँ हार्डली आपको पंद्रह से बीस हज़ार रुपये मिलेगा। अगर आपका कम्युनिकेशन अच्छा मतलब ओके ओके टाइप का है तो और प्लस बीआईएम का नॉलेज भी ओके ओके टाइप है, तो इंटरमीडिएट लेवल की कंपनी में आपकी जॉब लगेगी, तो वहाँ पर आपको बीस से पच्चीस हज़ार रुपये से स्टार्टिंग होगी। ये फ्रेशर की बात कर रहा हूँ मैं, एक्सपीरियंस की बात नहीं कर रहा हूँ। बीस से पच्चीस हज़ार की जॉब मिलेगी। और अगर आप अच्छी कम्युनिकेशन रखते हैं और बीआईएम का अच्छा नॉलेज रखते हैं, पोर्टफोलियो आपका एकदम स्ट्रांग है, तो 25 के नीचे तो कोई सोचना ही नहीं है, उसके ऊपर 30 35 की जॉब <coughs> सॉरी एमएनसी में फिक्स है दोस्तों। अच्छा,
तो सर अप्लाई अप्लाई कहाँ कैसे करेंगे, कौन सी कंपनी में और कहाँ पे अप्लाई करना है सर जी वो?
इसके मेरे वीडियो है कैसे अप्लाई करना है, बहुत ढेर सारी कंपनियां हैं, कंपनियों की लिस्ट मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पर दिया हुआ है। सिर्फ गूगल पे अप्लाई सर्च करोगे तुम्हें ढेर सारी कंपनियां मिल जाएंगी। उसके लिए पहले तुम्हारे पास पोर्टफोलियो होना चाहिए, अगर पोर्टफोलियो है तो बताओ, फिर मैं दिखाता हूँ कैसे अप्लाई करना है। बिना पोर्टफोलियो के कोई नहीं रखता इसमें। अब पोर्टफोलियो कैसे बनाते हैं?
सर नहीं, मैंने स्ट्रक्चर का बनाया, स्ट्रक्चर का बनाया हुआ था सर जी मैंने पोर्टफोलियो ना।
हाँ जी, स्ट्रक्चर में तुम्हें हेल्प नहीं मिलेगी दोस्त, क्योंकि डिप्लोमा वाले होल्डर को कंपनी कंपनी रखेगी ही नहीं ना स्ट्रक्चर्स के लिए, शॉर्टलिस्ट ही नहीं करेगी, ठीक है, परेशान हो जाओगे।
जी sir.
उतना मेहनत तुम अगर बीआईएम पे कर लोगे फट से जॉब मिलेगी। तुम्हारे लिए बता रहा हूँ, जो लोग बीटेक हैं उनके लिए दूसरा सोल्यूशन है, तुम्हारी बात कर रहा हूँ, मतलब डिप्लोमा होल्डर की बात कर रहा हूँ, ठीक है।
Okay sir, okay sir.
Okay, चलिए एक क्वेश्चन ले लेता हूँ अक्षता का।
Thank you.
अक्षता अपना माइक ऑन कर लीजिएगा, आराम से आप अपने क्वेश्चन को, सभी लोग आराम से एक करके हैंड रेज कर सकते हैं। अक्षता आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं।
Hello sir.
यस।
सर मुझे ये पूछना था कि BIM में हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट मिलेगी क्या?
नहीं, किसी भी चीज में हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट होता ही नहीं है, ठीक है। अगर देखिए प्लेसमेंट किसके बेस पर होता है, ठीक है, प्लेसमेंट होता है हमारे नॉलेज के बेस पर। अक्षता इस तरह की जब चीजें बोलते हो कि हंड्रेड परसेंट, तो जो मार्केटिंग के लोग होते हैं इसका फायदा उठा लेते हैं। अब बताओ कैसे, अगर मैं अभी आपको कमिट कर दूं, हाँ हाँ हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट होता है, राइट, और मैं आपको बोल लूंगा कि आपको एक लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए, दो लाख रुपए फीस देनी है, हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट, आठ लाख का पैकेज। अब इससे क्या होगा कि सामने वाला आपको फूल बना देगा। बुरा मत मानना ये अच्छा ये फैक्ट है, ठीक है, मार्केट का ये फैक्ट है। उसमें क्या होगा, लोग आपको, जैसे मैं प्रॉमिस कर दूं, फिलहाल मैं एक टीचर हूं, मैं गलत प्रॉमिस तो कर नहीं सकता हूं, बट एक सेल्समैन को क्या पढ़ाए, है ना, वो गलत कमिट करके आपसे फी लेके वो वहां पर अपना कमीशन जो उसका होता है वो सब लेके चला जाएगा। वो दिक्कत किसको होगी, अक्षता को दिक्कत होगी, बाद में सर्च करेंगे तो आदमी ही नहीं रहेगा क्योंकि वो दूसरे के पीछे लग जाएगा।
समझ रहे हो? इससे मार्केट में ये बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो ये किसी को मत बोला करो कि हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट, इसके नाम पे ही लोग ठग लेते हैं एक दूसरे को, और बाद में वो बच्चे परेशान होते हैं क्योंकि तुम एक लाख कहाँ से आएगा, घर से लोगी तो घर वाले भी प्रेशर देंगे कि भैया कहाँ तुम्हारा गया, क्या पढ़ रहे हो, कैसे कर रहे हो, राइट। तो ये बोलो कि मेरे पास हंड्रेड परसेंट नॉलेज होगा और अच्छी कम्युनिकेशन स्किल होगी तो क्या मेरी जॉब लग जाएगी? तो हाँ, हंड्रेड परसेंट लग जाएगी। ठीक है,
ओके सर अ, मुझे ये पूछना था कि प्लेसमेंट मतलब अ, पहले का रिकॉर्ड जो है हमारा क्लास का तो कितने लोगों को वहाँ पर मतलब जॉब मिली है?
करेक्ट, हाँ करेक्ट, ओके। देखो कोई भी अगर 80 परसेंट के ऊपर अटेंडेंस मेंटेन किया हुआ है, कितना? 80 परसेंट के ऊपर, नॉट ओनली बाई फेस, मतलब केवल लॉग इन कर लिया उससे नहीं, काम से, काम इन द सेंस कैसा होता है, डेली टास्क करना, 80 परसेंट पार्टिसिपेट करना, प्रोजेक्ट जो मिले कॉलेज अपने जो गुरुकुल है, गुरुकुल के अंदर प्रोजेक्ट मिलता है बहुत बड़ा सा, उस प्रोजेक्ट को प्रॉपर डेडिकेशन के साथ करना और पूरी तरीके से 80 परसेंट अटेंडेंस मेंटेन करना, इसने जिसने भी किया है वो हर कोई प्लेस्ड है, और जो प्लेस नहीं भी होगा वो प्लेस हो ही जाएगा, ये भी श्योर है, क्योंकि उसकी इतनी प्रिपरेशन होगी कि मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। क्योंकि हम गुरुकुल में क्या होता है श्वेता, हम आपको ये बता देते हैं कि सर्च कैसे करना है जॉब, ये बता देते हैं कि आपको पोर्टफोलियो कैसे बनाना है, तो मतलब सारा काम आपके ऊपर छोड़ दे रहे हैं, सब कुछ आपको सिखा दे रहे हैं, सॉफ्टवेयर कैसे इंस्टॉल करना है, उसके अंदर से कैसे फाइल बना के शेयर करना है, सब कुछ मैं आपको सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो उसके वजह से जो 80 परसेंट के ऊपर अटेंडेंस मेंटेन किया है वो हर कोई जॉब के अंदर प्लेस है, और जो इसके नीचे है वो ये समझो कि उसकी गलती है कि वो कुछ नहीं कर सकता है।
ओके सर मुझे ना व्हाट्सएप ग्रुप पर हेलो अ, सर व्हाट्सएप ग्रुप पर मुझे ज्वाइन होना था तो मुझे अ, आप क्या लिंक भेज सकते हैं?
Attendance is most important. Yes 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 बोलो। ओके, मैं भिजवा दे रहा हूँ, कोई भी मेरे ग्रुप मेरे टीम से कोई अगर है तो प्लीज़ व्हाट्सएप ग्रुप इनको शेयर कर दीजिए, एक ग्रुप में डाल दीजिए, और अगर कोई नहीं है तो मेरा नंबर मैं भेज दे रहा हूँ, अच्छा आप मुझे मैसेज कर देना, अगर कोई होगा तो ग्रुप आ जाएगा, पता नहीं कोई लॉगिन है कि नहीं है मुझे पता नहीं है, ठीक है, बट ग्रुप में आ जाए, ठीक।
ओके सर। ठीक है सर चैट चैट
ये मेरा नंबर है, व्हाट्सएप ग्रुप में आ गया है, मुझे डीएम कर देना, मैं भिजवा दूंगा, ठीक है।
ओके।
अगर कोई आ गया ग्रुप में तो खुद ही भेजेगा, नहीं तो मेरे तरफ से कर देना, ठीक है।
ठीक है सर। ओके ठीक है सर थैंक यू.
ओके ओके जी, चलो देव देवाशीष कुछ बोलना चाह रहे हैं क्या? देवाशीष ऐसा का एक क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ले लेता हूँ, उसके बाद देवाशीष आप ऑन करिएगा। है what is what may I know about the BIM classes, do not have any information regarding your courses, I am a architecture student. Okay, ऐसा का क्वेश्चन है कि ये BIM के अंदर अपना कैरियर बनाना चाहती है और she just want to know about the yes group आ चुका है, जिसको भी ग्रुप ज्वाइन करना है गाइस ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। हमारी टीम के लोग भेज रहे हैं ग्रुप, और प्लीज़ आप अपना नंबर भी शेयर कर दीजिए, तो अगर किसी को कॉल करके बात करना रहे तो आपसे कर सकते हैं। हमारे टीम के जो लोग हैं उनकी बात कर रहा हूँ, आप लोग नहीं करना है, जो टीम के लोग हैं वो अपना नंबर शेयर कर दें तो सो दैट कोई कॉल करना चाहे तो कर ले। चलो पहले इनका क्वेश्चन लेता हूँ आयशा का। आयशा, अगर आप architecture के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट रहता है कि आप BIM में एंट्री करें, क्योंकि अगर आप केवल architecture के स्टूडेंट हैं तो आप थ्री डी मॉड्यूलर के तौर पर न सीमित रहें, इसको थोड़ा एक्सप्लोर करना पड़ेगा डियर। तो उसके लिए आपको अगर आप बीम आर्किटेक्ट की प्रोफाइल को गेन करते हो तो सबसे बेस्ट रहेगा। अपनी जो ये चार महीने के ट्रेनिंग है इसके अंदर काफ़ी ढेर सारे आर्किटेक्ट स्टूडेंट ऑलरेडी इनरोल हैं, ऑलरेडी पढ़ रहे हैं और पढ़ चुके हैं। तो वो मैक्सिमम लोगों की बीम इंजीनियर या फिर बीम आर्किटेक्ट की प्रोफाइल पर जॉब लग जाती है। और बीम आर्किटेक्ट की प्रोफाइल ऐसी प्रोफाइल है जिसमें आपको खुद ही अगर पता है तो बहुत ज़्यादा इसमें पैकेज भी है और आप इसमें कैरियर बना सकते हैं। इसके लिए जो जो चीज़ें चाहिए होता है वो सब कुछ अपने इस चार महीने के गुरुकुल प्रोग्राम में सिखाया जाता है कि एक बीम आर्किटेक्ट को क्या चाहिए। बीम आर्किटेक्ट को अच्छे तरीके से revit का नॉलेज होना चाहिए, ऑटोकैड का नॉलेज होना चाहिए, उसके साथ क्या बोलते हैं आपको स्केचअप का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, थ्री डी मैक्स का अच्छा नॉलेज होना चाहिए और navisworks का अच्छा नॉलेज होना चाहिए। इसके अलावा कुछ क्वेश्चन आंसर के सेट हैं जो मेरे रिसर्च से बने हुए हैं, लगभग मैंने काउंट तो नहीं किए हैं बट ये मेरी पॉसिबिलिटीज़ है कि 500 क्वेश्चंस हैं जिनको मैंने बनाया हुआ है। उन 500 क्वेश्चन से ही सारे इंटरव्यू क्रैक हो जाते हैं। अभी तक तो यही रिकॉर्ड रहा है। हाँ, ऐसा नहीं बोलूँगा 100% बट 80% क्वेश्चन हमारे ही नोटबुक से आएंगे जो मैंने बना दिए हैं। वो मैंने कैसे बनाए हुए हैं, आप लोगों की मदद से। आप कहीं इंटरव्यू देने जाते हो, आपसे क्या पूछा गया मैं स्टोर कर लिया हूँ, आपसे क्या पूछा गया मैं स्टोर कर लिया हूँ, तो उस क्वेश्चन का सेट बन गया है मेरे पास, जो कि मेरा एक सीक्रेट नोट्स बोल सकते हो उसको बोलता हूँ मैं। और उसको जो जो अभी तक पढ़ा हुआ है सब कोई BIM का इंटरव्यू तो ऐसे ही क्रैक कर दिया है। स्ट्रक्चर्स के इंटरव्यू में थोड़ा सा होता है, स्ट्रक्चर्स का इंटरव्यू थोड़ा ज़्यादा लेवल का होता है, उसमें थोड़े क्वेश्चन टफ आते हैं, तो उसमें मैं 80% की प्रॉमिस नहीं कर सकता हूँ, हार्डली 60% वो आएंगे जो मेरे नोट्स में से होंगे, बाकी तो आपके पास जो नॉलेज है चार महीने में जो सिखाऊंगा उसके अंदर से हो सकते हैं। एक क्वेश्चन और ले लेता हूँ गाइस, क्या बोलते हैं इनका है कि आ, क्या बोलते हैं, sir please tell me how join, भाई ग्रुप तो आ गया है, आप अच्छा था ज्वाइन कर लीजिए। और इन्होंने पूछा मेरा इंटरेस्ट जो है, अच्छा सैनी जी का है तो बता दिया मैंने, ठीक है ओके। अब क्वेश्चन ले लेते हैं एक एक माइक ऑन करके। अनिरुद्ध, अनिरुद्ध अपना माइक ऑन करके क्वेश्चन पूछ लीजिए प्लीज, उसके बाद आके पूछ लेंगे। अनिरुद्ध अपना क्वेश्चन पूछ लीजिए, आपके जो भी डाउट है। हेलो, आपका माइक ऑन है बट आवाज नहीं आ रही अनिरुद्ध।
ठीक है, तब तक राजन पूछ लेंगे। राजन अपना माइक ऑन कर लो।
Sir
Good evening sir.
Good evening, good Akib just थोड़ा सा वेट कर लो, राजन का माइक ऑन हो गया है, इसके बाद तुम पूछ लेना आकिब। यस राजन बोलो बेटा।
Sir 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 first of all मेरी एक क्वेश्चन थी सर कि अभी मेरी अ, मेरी सिक्स मंथ पहले मेरी प्लेसमेंट हुई सर, स्कैन टू बीम वर्क में मैं काम कर रहा हूँ सर।
हाँ बहुत बढ़िया,
और सैलरी भी अभी ठीक है सर, थर्टी के का प्रोवाइड कर रहा है सर।
बहुत बहुत बढ़िया।
दिक- दिक्कत ये आ रही है सर कि मैंने आ, मैं, सब जो आर्किटेक्ट वाली रोल है वहाँ पे तो ठीक ठाक हो रही है, बट सर जो स्कैन टू बीम में और जो सर स्ट्रक्चर वाली जो वहाँ पे पोजीशन आ रही है सर ना, वहाँ पे बहुत वहाँ पे बहुत दिक्कत हो रही है सर।
हाँ हाँ, काम करने में अभी नए लगे हो या फिर काफी टाइम हो गया?
सर सिक्स मंथ हो चुके हैं सर।
सिक्स मंथ हो गया तब तो।
ऐसे तो सर वहाँ पे जो वहाँ पे काम होती है ज़्यादातर आर्किटेक्ट में ही होता है, और स्ट्रक्चर का भी कभी कभी सीनियर दे के चले जाते हैं, जो स्ट्रक्चर वाले रोल भी होते हैं, तो वहाँ पे बहुत प्रॉब्लम होती है सर।
हाँ हाँ हाँ,
स्ट्रक्चर मतलब वो होती है ना सर, फिफ्टी फिफ्टी वाला बन गया सर, उसको कैसे सर ठीक किया जाए सर?
ओके। आ, देखो इसमें सबसे पहली बात कि अगर स्ट्रक्चर्स को समझना है तो मतलब क्या प्रॉब्लम क्या होती है ना आ, राजन, कि हम लोग का जो बैकग्राउंड होता है स्ट्रक्चर्स का वो थोड़ा सा वीक होता है। बैकग्राउंड मतलब कि अगर हमारे पास डिटेलिंग का थोड़ा नॉलेज है, राइट, वहीं फंस रहे होंगे जहाँ तक है, मुझे उम्मीद उम्मीद यही है।
Yes sir, yes sir.
हाँ, तो डिटेलिंग का अगर हमारे पास डेप्थ नॉलेज है तो फिर हमें आ, क्या बोलते हैं, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है। अब इसमें एक चीज़ होता है कि मैं अब ये नहीं बोलूँगा कि तुम्हारे पास पता नहीं टाइम है कि नहीं है, तुमको अ, अभी के हिसाब से मुझे कुछ समझ आ रहा है, तुम्हें स्ट्रक्चर्स की लर्निंग लेनी चाहिए। इसका दो फायदा होगा। एक फायदा तो ये हो जाएगा कि तुम्हारा जो अ, क्या बोलते हैं बीम की पकड़ है और मजबूत हो जाएगी। उसका रीजन क्या रहता है, देखो जैसे कॉलम है, अब स्ट्रक्चर इंजीनियर को बहुत अच्छे से पता है कि अगर कॉलम में 800 एम एम स्क्वायर का स्टील आ रहा है, कितना आ रहा है, 800 एम एम स्क्वायर, तो स्ट्रक्चर इंजीनियर को अच्छे से पता है कि कितने बार डालना है, क्योंकि एक, एक जो एक अगर आपका क्या बोलते हैं बारह एम एम को बार है तो लगभग एक सौ तेरह एम एम स्क्वायर उसका एरिया ऑफ स्टील होता है। तो 113 डिवाइड कर दिया 8 से, लगभग मान लीजिए 6 बार के आसपास आएँगे, अभी कैलकुलेट आप कर लीजिए। तो मुझे एक आइडिया है कि यहाँ पर 6 बार लगेंगे 12 एम एम के, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ए एस टी इतना आया हुआ है जो कि इतना परसेंट है। तो मेरे पास क्या हो गया, मेरे पास डेप्थ नॉलेज है, क्योंकि एक्सियल लोड इतना आया तो ए एस टी इतनी आई, ए एस टी इतनी आई तो इतने एम एम के इतने बार होंगे और इसका इतना परसेंट होगा। जब मैं डिटेल दे रहा हूँ तो मैं डिटेल मेरे पास देने से पहले पूरा बैकग्राउंड है, ये बाई एक्सियल कॉलम था, इधर से लोड आया था, इधर से लोड आया था, एक्सियल लोड इतना आ रहा था, ये एक लॉन्ग कॉलम है या फिर एक शॉर्ट कॉलम है जो भी आपका आ रहा है, और इसमें इतने एम के इतने बार पड़ रहे हैं। अब मुझे इसको revit में डिटेलिंग करना बड़ा आसान हो गया। तुम्हारे साथ मतलब या तो मतलब जो बिगिनर होते हैं स्ट्रक्चर्स में या फिर बोलो स्ट्रक्चरल डिटेलिंग में, उनके साथ प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर 4 बार आ गए, पता नहीं 4 बार आ गए, यहाँ पर डेवलपमेंट लेंथ आएगा कि नहीं आएगा, आएगा तो कितने का डेवलपमेंट लेंथ दे दूँ, हैंगर बार आएगा तो हैंगर बार होता क्या है।
हैंगर बार लगाते क्यों हैं? क्वेश्चन आंसर बहुत ढेर सारे, अब इसके अंदर डेप्थ में जाएंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा कि क्वेश्चन ये इन्वर्टेड बीम क्यों डाले हुए हैं, इन्वर्टेड बीम के फायदे क्या हैं, कैंटिलीवर बीम की डिटेलिंग कैसे करूं, और ऐसी डिटेलिंग कैंटिलीवर की क्यों करूं कि टॉप में ज़्यादा बॉटम में कम, इसका रीजन क्या है। ऐसे कई ढेर सारे क्वेश्चंस तुमको शायद परेशान करते होंगे if I am not wrong.
Yes sir, yes sir,
ठीक है, तो इसके लिए क्या कर सकते हो, क्योंकि अभी तुम्हारे पास एक अच्छी सैलरी भी ऊपर वाले के हिसाब से आ रही है, ठीक है, और एज अ फ्रेशर अगर थर्टी थाउजेंड ले रहे हो तो बहुत अच्छी सैलरी है। तो मैं तुमको ये समझाऊंगा कि तुम साइड बाय साइड अगर टाइम निकाल सकते हो तो बीम सीखो, बीम और सॉरी स्ट्रक्चर सीखो। अगर स्ट्रक्चर सीखने का टाइम नहीं मिल रहा है तो मेरे ऐप पर एक ऑल इन वन करके कोर्स है, ठीक है, तुम्हें लगे तो वो सूटेबल हो तो वो कर लो, या फिर किसी का भी ऐसा कोर्स कर लो जिसमें आपको स्ट्रक्चर्स का नॉलेज मिल जाए। स्ट्रक्चर का नॉलेज जैसे ही राजन मिलेगा बड़ा मजे से तुम, क्योंकि एस पी थर्टी फोर और एस पी सिक्सटीन का अगर नॉलेज नहीं है तो डिटेलिंग करोगे कॉन्फिडेंस ही नहीं आएगा। हम लोग के भी साथ ऐसा होता था कि डिटेलिंग कर रहे हैं, बस समझ नहीं आ रहा कहाँ से आ रहा है, बस दे दिए जो दिए हैं, बस ऐसे ड्रॉ कर दिए। अभी पता है बैकग्राउंड पूरा का पूरा, इलाज, बुखार आ रहा है तो क्यों आ रहा है, क्योंकि डेंगू हुआ है, डेंगू क्यों हुआ है, मच्छर वहां बहुत है, समझ गए। तो टाइम निकालो, या तो ऑल इन वन से सीखो, या फिर अगर लाइव सीख सकते हो तो उससे बेस्ट तो कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि लाइव में क्या होता है ना, जैसे अभी इंटरेक्शन हो रहा है ऐसा ही रोज इंटरेक्शन होता है, इसका एक अलग मजा रहता है।
yes sir.
But I am not force you.
Sir live की नाइट में भी कोई बैच है?
Hi sir.
सॉरी सर,
हाँ बोलो, हाँ बोलो, बोलो राजन, राजन बोलो, कंप्लीट कर लो फिर नेक्स्ट।
सर लाइव की नाइट में भी बैचेस है?
नाइट में ही हमारी सारी बैचेस होती हैं, रात में सात बजे के बाद ही सारी बैच होती हैं। स्ट्रक्चर्स की जो बैच है सात से साढ़े आठ है, थोड़ा बहुत लेट भी हो गए तो रिकॉर्डिंग मिल जाता है, कोई कुछ छूटता नहीं है, ठीक है। ये मेरे टीम का नंबर ये चैट बॉक्स में रखा हुआ है, कॉल करके पूछ लेना, सिलेबस से लेके जो भी तुम्हें इन्फॉर्मेशन चाहिए सब निकलवा लेना, फॉर श्योर हो जाना तो फिर इससे बात कर लेना,
Okay sir, okay sir, thank you sir.
ठीक है। Okay ji, number लिख लो, ग्रुप में दिया हुआ है।
Hi sir.
हाँ आकी बोलो।
जी सर, अ, नमस्ते सर। सर मैं ऑल इन वन से हूँ सर, ऑल इन वन मैंने ली थी और बहुत अच्छे से मैंने कोर्स की थी और अ, अ, उसके बाद जो है मेरी जॉब भी लगी है अ, अच्छी कंपनी में एंड फोर्टी सिक्स के आसपास सैलरी है, फोर्टी सिक्स थाउजेंड एमएनसी है।
नमस्ते। हाँ हाँ आकी बोलो। अरे वाह, थैंक यू। अरे वाह, तब तो यार तुमको पार्टी देना चाहिए यार।
सो जी सर, बिल्कुल सर, मैं बिल्कुल ये बात मैं इन्फॉर्म करने वाला था आपको।
हाँ हाँ,
और बहुत अच्छे से मैंने सारी चीज़ों को स्टडी किया और टेकला भी मैंने किया था, लेकिन सर अभी इश्यू मेरे साथ एक छोटी सी आ रही है कि मैं सिविल से हूँ, तो सिविल में हम बेसिकली जो है अ, मतलब अ, जो बीम्स रिबार्स जो है वो सारे चीज करते हैं, लेकिन जो architecture, मेरा जो डेजिग्नेशन है वो architecture का है, यानी बीम architecture.
बहुत बहुत हाँ, करेक्ट। हम्म, हाँ,
सो कुछ फाइलें ऐसी होती है जैसे जो डिटेलिंग की फाइल होती है इंटीरियर की, पर्टिकुलर इंटीरियर की, तो वहां पे मैं फंस रहा हूँ बहुत ज्यादा।
करेक्ट,
जैसे मान लो कि लिफ्ट की जैम डिटेल देनी है, अब सर मेरे को कुछ पता ही नहीं है, मुझे कहना जी दे दो आप।
हाँ,
अब मैं सर मैं बहुत कंफ्यूज हूँ और मैं सही बताऊँ सर, ऐसा लगता है रेजिग्नेशन लेटर दे दूं और मैं निकलूं वहां से, क्विट करूं, क्योंकि मतलब मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा।
करेक्ट।
तो सर दूसरी चीज की जो सेंट्रल फाइल सिस्टम है उस पर काम हो रही है revit पे। तो अब फाइल सेंट्रल सिस्टम है तो उसमें हम छेड़छाड़ कुछ कर नहीं सकते, हमें फाइल को लोकल में लेके आना होगा, लोकल में ही कुछ शीट बना के दे सकते हैं। तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है और सर मुझे लाइव आपसे हेल्प चाहिए, वरना सर मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, रेजिग्नेशन प्रेम से दे दूं और फिर मैं जो है बाहर निकल जाऊं।
नहीं नहीं, इसमें इसमें क्या होता है ना कि अभी तुम्हारे पास क्या हो गया कि तुमको एक पर्टिकुलर चीज के ऊपर रख दिया गया है, है ना। तो अब इसका समझदारी ये होता है कि इस चीज का अभी तुम्हारा कैसे है कि ऊपर वाले की दया से तुम्हारा पैकेज अच्छा है, है ना।
Yes sir.
तो अब इस इस एक्सपीरियंस पे ऐसी चीजें सीखो जिससे कि तुम्हारी नेक्स्ट प्रोफाइल bimcoordinator की बन जाए।
Yes sir.
जैसे तुम bimcoordinator की प्रोफाइल पहुंचोगे एक तो कंफर्ट आ जाएगा, क्योंकि अब तुमको सिर्फ चेक करना है, ठीक है। तो वहां पर तुम्हारा क्या है, कंफर्ट बढ़ेगा, सैलरी इससे ज्यादा होगी, ये भी तुम्हारा बेनिफिट हो जाएगा, तुम कम से कम साठ के आसपास आराम से पहुंच जाओगे। और दूसरी चीज क्या होगा, वहां पर ना तुम्हें एक कॉन्फिडेंस आएगा कि मेरे को अगर स्ट्रक्चर वाला ही अच्छा जमता है तो मैं उसमें जाऊं। अब तुम यहाँ पर हो सकता है इस चीज पर लैक कर रहे हो कि आ, क्या बोलते हैं, तुम्हारा प्रोफाइल है बीम आर्किटेक्ट का, right?
Yes sir.
Actually BIM architect की जो प्योर प्रोफाइल होती है वो architecture के स्टूडेंट्स की होती है। यहाँ पर एक architecture के स्टूडेंट है, हाँ शायद ऐसा है यहाँ पर, यश आ, ये ये वहाँ उस बैकग्राउंड से है।
Yes sir, architecture की है वो। हम्म।
ये प्रोफाइल बुरी नहीं है, इवन आर्किटेक्ट के लिए सबसे ड्रीम प्रोफाइल यही है। अब तुम्हारे लिए प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि तुम्हें जब तक तुम बीम इंजीनियर नहीं बनोगे या फिर बीम लीड नहीं करोगे या फिर bimcoordinator नहीं बनोगे तो तुम इस प्रॉब्लम से सफर करोगे। इसके जगह तुम्हें एक सजेशन मेरा ये रहेगा कि तुम architecture स्ट्रक्चर्स, खासतौर से स्ट्रक्चर्स पे थोड़ा सा ज्यादा, ठीक है, एक स्टूडेंट के साथ ऐसा हुआ है।
सर जैसे सर वो जैसे एक ड्राइंग हमें दे दिया कि आप जो है ना सॉफिट फ्रेमिंग का ड्राइंग बना के दो, सॉफिट फ्रेमिंग का दो।
करेक्ट।
अब सर मैं सॉफिट ढूंढ रहा हूँ क्योंकि मैं सिविल से हूँ और सॉफिट तो मुझे पता है, बट सॉफिट फ्रेमिंग के लिए मैं एल्यूमिनियम का ढूंढ रहा हूँ। So it becomes very in depth and detailing particular, so we are lacking there sir and we required your support sir, because मुझे आपकी सख्त जरूरत है क्योंकि मैंने वहां से निकल के बेरोजगारी से मैंने 46 तक पहुंच तो गया, बट सर अभी इस सिचुएशन में मेरे को आप सर रेस्क्यू कर सकते हो, सिर्फ आप ही कर सकते हैं सर। इंटीरियर में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है सर, बहुत ज्यादा।
नहीं ऐसा देखो, ऐसा देखो अगर फैक्ट बताऊं तो क्या होता है ना इसमें आकिब, कि हर कंपनी का काम जो होता है, अभी तुम जैसे मान लो एक तुम एक दो कंपनी में काम किए होगे, मेरा थोड़ा एक्सपीरियंस ऐसा है कि सात आठ कंपनी में मैंने काम किया हुआ है। हर कंपनी का काम ऐसा होता है कि एक कंपनी से जब दूसरे कंपनी में जाते थे हम लोग तो लगता था यार कुछ सीखे ही नहीं है क्या। एक फैक्ट बता रहा हूँ तुमको, अभी ये तुम्हें मेरा आठ साल का एक्सपीरियंस हो गया अभी। आ, तो जब नेक्स्ट कंपनी में जाते तो लगता है यार ये क्या है, वो तो कुछ था ही, कुछ अलग चल रहा था, यहाँ कुछ अलग चल रहा है। बिलीव नहीं करोगे, स्टार्टिंग के एक महीने, डेढ़ महीने, दो महीने इतना सफर करना पड़ता था और ये करना पड़ता है, ठीक है। और तुम्हारा थोड़ा अलग केस है, बट मैं एक नॉर्मल सिचुएशन बता रहा हूँ कि हम लोग जब नेक्स्ट कंपनी में जाते हैं तो हमको यार लगता है ये क्या है, उनके एलिमेंट अलग है, उनकी ड्राइंग देने की, सबमिट करने की मेथड्स अलग हैं। फिर लगता है यार ये क्या है, फिर उसके बाद सीखते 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 मेहनत करते करते ऐसा कंफर्ट जोन आ जाता था, लगता था यार ये कुछ नहीं है, चलो जल्दी से आंख मल के चलते हैं, करके आ जाएंगे। बाद में एक कंफर्ट जोन आ जाता है, वो हर प्रोफाइल में आता है। रही बात तुम्हारे प्रोफाइल में तुम्हें दिक्कत क्यों हो रही है, क्योंकि तुम्हारा डेजिग्नेशन तुमको दे दिए हैं बीम आर्किटेक्ट का। तो मैं सजेशन ये दूंगा कि तुम revit स्ट्रक्चर्स की थोड़ी सी पकड़ बना लो और उसके बाद क्या बोलते हैं, कोशिश करो कि अपने को मूव ऑन करो, ठीक है। मूव ऑन किस तरफ करो, या तो बीम इंजीनियर की प्रोफाइल पे एक लड़का है अभी अभी जस्ट उसने नील सॉफ्ट में लगा हुआ है, बीम स्ट्रक्चर्स में गया है, तो उसको काफ़ी मज़ा भी आ रहा है और काफ़ी अच्छे से कर भी रहा है वो। तो आप revit स्ट्रक्चर्स को अच्छा स्ट्रॉन्ग करो, टेकला स्ट्रक्चर्स को अच्छा स्ट्रॉन्ग करो और उसके साथ navisworks, क्योंकि तुम्हें सैलरी भी मैच करना है ना। अब तुम्हारा जितना सैलरी है उसके हिसाब से navisworks, टेकला और revit स्ट्रक्चर।
सर वो उसमें सर navisworks तो है सर, उसमें navisworks क्लैशिंग के लिए नहीं, वो यूएसए की है तो वो रविजो यूज करती है, एक नया सॉफ्टवेयर है रविजो करके, तो वो यूज करते हैं।
हाँ हाँ revit पता है।
बट मैं सही बताऊं सर, सिविल के लिए एज एन आर्किटेक्ट थोड़ा सा टफ है, थोड़ा सा टफ है, मैं ज्यादा नहीं कहूंगा।
हाँ
लेकिन अ, जैसे अ, एक और इशू आ रही है थोड़ी सी मैं फेस कर पा रहा हूँ, ये बच्चे इससे डील कर पाएंगे कि जो हम वैसे काम करते हैं, सीखते हैं, लर्निंग करते हैं, तो वो लोकल फाइल पे करते हैं, लेकिन कंपनी में सेंट्रल फाइल सिस्टम चलता है।
कर हाँ।
अभी वहां पर एक फाइल जो है छत्तीस जीबी तक की होती है, तो उसमें आप छेड़छाड़ कर नहीं सकते, आपको वो फाइल लोकल बनाना होगा और डिटैच करना होगा, और फिर वहां पर आप अगर सही से नहीं प्रॉपर किए तो फिर वो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट की ही उल्टा।
और प्लस वो BIM 360 से कनेक्ट भी है, अगर तुम छेड़खान कर रहे हो तो पता भी तो चल रहा है।
हाँ।
ठीक है, तो वो
Yes sir, yes sir, so we आप कोई लाइव क्लासेस आपकी है सर तो मैं बिल्कुल तैयार हूँ सर, मुझे लाइव क्लासेस आपसे चाहिए, थोड़ी सी चाहिए बस revit का बेसिक फंड मतलब architecture से कि कितनी शीट बनानी है, डिटेलिंग कितने होते हैं, क्योंकि डिटेलिंग हजार भी होती
देखो पार्ट्स में तो नहीं, मेरे पास पार्ट्स में तो क्लास नहीं है आखिर। जो अपनी क्लासेस चलती हैं वो स्टार्ट से ही चलती हैं। और मैं आपको सबको क्लियर कर देना चाहता हूँ, आपको थोड़ा आता है तो भी मेरे लिए बराबर हैं आप, ज़्यादा आता है तो भी बराबर है। मैं ऑटो कैड से स्टार्ट करता हूँ, उसका मेन रीज़न बताता हूँ कि हो सकता है आकिब को, हो सकता है उमेश को ज़्यादा आता हो, हो सकता है अरमान को ज़्यादा आता हो, बट मुझे तो सबको लेके चलना है और बराबर पे लेके चलना है। तो मेरी जो लाइव क्लास स्टार्ट है वो आ, क्या बोलते हैं अपनी एक नवंबर से स्टार्ट है, बट वो ऑटो कैड से चलेगी। ऑटो कैड से स्टार्ट होगी, फिर revit architecture पे जाएगी, फिर revit स्ट्रक्चर्स पे जाएगी, फिर revit mep पे जाएगी, फिर टेकला पे जाएगी, फिर navisworks, फिर स्केचअप, फिर थ्री डी मैक्स, फिर नमस्ते।
है। सर ऑल इन वन में आपने वर्क सेट मेंशन किया है ना हमारा राइट?
नहीं नहीं, ऑल इन वन पे मुझे गेस याद नहीं है, ऑल इन वन में नहीं होगा, पता हो सकता है हो, मैं श्योर नहीं हूँ, क्योंकि ऑल इन वन जो है वो आकिब स्ट्रक्चर्स इंजीनियर के लिए स्पेशली बनाया गया है, ठीक है।
मैं क्योंकि मैं सही से वर्क सेट टॉपिक। हाँ
तो I am not sure कि उसे बीम में है,
मैं बीम भी लिया था सर, मैं बीम भी लिए हुआ हूँ, मैं बीम ऑल इन वन टेकला तीनों लिए हुआ हूँ सर.
तो बीम में है, बीम में वर्क सेट है, बट बीम में वर्क सेट कौन सा होता है, क्योंकि उसमें टाइमिंग है इसका रात में 10 से साढ़े ग्यारह बी I am का, और स्ट्रक्चर्स का है सेवन टू एट थर्टी है, सेवन टू एट थर्टी है। तो इसमें लाइव की बात कर रहा हूँ।
Live sir, live.
इसमें एक्चुअली इसमें कैसे होता है आकिब कि ये लाइव पूरा नहीं होता है, इसमें live plus recording plus practice session.
ओके सर, ओके।
ये जो गुरुकुल का कॉन्सेप्ट अपना थोड़ा अलग है, इसमें डेढ़ घंटे की लाइव सेशन होती है, डेढ़ घंटे का रिकॉर्डिंग होता है और दो घंटे का प्रैक्टिस सेशन होता है। जो प्रैक्टिस डेली चेक किया जाएगा, डेली उसमें से एरर्स बताए जाएँगे आपको कि कैसे कैसे एरर हैं, कैसे सॉल्व कर सकते हो, फिर नेक्स्ट कैसे अप्लाई करना है, कैसे पोर्टफोलियो बनाना है।
मैंने सर आप ही के, आप ही की वीडियो मैंने देखी थी और उसके बाद फिर मैं गया तो क्रैक हो गया, वो इंटरव्यू भी क्रैक हो गया, उन्होंने जो प्रोजेक्ट दिया वो भी मैंने कर दिया, तो कुछ बहुत ज्यादा था नहीं, बट ये है कि आपका जो कंसेप्ट तो था वो इन डेप्थ में आपका जो प्रैक्टिकल जो आपने एक्सपीरियंस आपके पास है, so that is sir plays a vital role to getting this direct, you know, this one the hikes of five lakh, five point, four, like साढ़े पांच लाख का।
बहुत कर hmm, बहुत
So that is okay, but right now will have to rescue this position sir.
समझ सकता हूँ। Okay, I try.
And आप सर,
एक्चुअली मैं इसमें प्लानिंग और चल रहा हूँ आकिब, सॉरी फॉर इंटरप्ट यू। एक प्लानिंग हमारी और भी चल रही है, ठीक है, होप सो उसको हम लोग जल्दी से करें। आ, उसमें ऐसा प्लानिंग कर रहे हैं कि जो भी एक्सपीरियंस होल्डर हैं, how can they get more, ठीक है। और ये तुम लोग बताओ कि कैसा ये प्लान है।
यस
जैसे कि मान लो तुम्हारा पैकेज फाइव लाख का है, now if I play with you the role, कैसा कुछ रोल कर दिया जाए कि तुम सेवन या एट पे चले जाओ, ठीक है।
सर ji,
How can I rescue you, जैसे मैं रेस्क्यू की तुम बात कर रहा हूँ तो उससे मुझे याद आ रहा है कि अभी हमारा प्लान है कि न्यू न्यू ईयर पे कुछ ऐसा लॉन्च करने वाले हैं कि अगर आपका पैकेज मान लीजिए दो लाख पर है, मैं आपको दो से पाँच लाख पे पहुंचा देता हूँ, तो our support team will take some percent in starting, कुछ ले लेगी दो चार दस हज़ार, और उसके बाद आपका पैकेज प्रमोट, फिर उस पैकेज से आपको ऊपर लेके आना मेरा काम है। उसके लिए भी जो रेस्क्यू होगी, जो भी सपोर्ट लगेगी मैं करूँगा, फिर उसमें भी आप ऐसे कुछ रोल प्ले कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ प्लान कर रहे हैं, अभी कुछ फिक्स नहीं है।
yes sir. And sir, and sir, one, one more, one more, uh, things what I want to describe sir कि, uh, जैसे मान लो कोई फ्रेशर है वो कि कंपनी में गया, सो वहां पर ना मैं चाहता हूँ सर एक अपना रीडिंग ड्राइंग रीड करने का भी एक अपना प्रॉपर एक वो बना दो आप वीडियो, मतलब एक टॉपिक होनी चाहिए कि ड्राइंग को कैसे रीड किया जाए, प्रोफेशनल ड्राइंग को, because, uh, issue वहां भी आती है कि आप architecture की ड्राइंग को बहुत अच्छे से रीड आउट करना जो नेशनल लेवल की बनी हो, इंटरनेशनल लेवल की, यूएसए की, वो सर बहुत हेक्टिक है, बहुत हेक्टिक है।
करेक्ट, कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है।
उस पर एक पूरा जैसे आपने ऑल इन वन बनाया ना, वैसे एक आप अगर बना दें कि ऐसे ऐसे रीड करना है, इतने इतना जो है डायमेंशन की डेप्थ रखनी है, विड्थ रखनी है, तो जो हमारे बच्चे जब फ्रेशर जाते हैं ना, so they will not feel trouble and even though they can say कि या we had worked on some project and we are a little bit professional, या like, like there is a gap, there is a gap sir, there is a huge gap, और बच्चे बहुत परेशान हैं क्योंकि ड्राइंग रीड करने भी नहीं आ रहा।
बहुत अच्छा, बहुत बहुत अच्छा session है।
सही बताया सर, नहीं आ रहा।
तुम मुझे मुझे आक, मुझे आकिब अ, अलग से एक बार कॉल करना, इस पर थोड़ा सा मुझे चर्चा करनी है क्योंकि ये प्लान मेरा है ऐसा कुछ, ठीक है। But I just want to take some more, क्योंकि कैसे होता है, मैं एक टीचर के नज़र से देखूंगा, तुम एक स्टूडेंट के नज़र से देखोगे ना, तो हो सकता है तुम मेरे से ज़्यादा इसके बारे में मुझे हेल्प कर सको कि क्या क्या चीज़ों में दिक्कत आती है। जैसे मान लो कि एक हो गया मैं architecture ड्राइंग डिस्कस कर लिया, एक हो गया मैं स्ट्रक्चर ड्राइंग डिस्कस कर लिया, तो इसमें मुझे मेरा नंबर तुमको भी आप भेज दिया है, कल अगर फ्री रहना तो मॉर्निंग में मुझे किसी भी समय कॉल करना।
Yes sir. यस सर, इसमें इसमें सर जैसे मैं कुछ टॉपिक मैं आपको बताऊँ, गाइड करूँ, बच्चे यहाँ पे सुन पाएँगे।
आ, हाँ।
जैसे एक प्री रिक्विजिट होती है, अंडरस्टैंडिंग ड्राइंग लेआउट हो गई, ड्राइंग कन्वेंशन हो गई, और architecture ड्राइंग को रीड करना, that is one of the biggest task, because अगर ड्राफ्टिंग के हैसियत से भी आप काम करोगे तो वहां पर भी सर आपको रीड करने ड्राइंग आनी चाहिए, तभी बना पाओगे आप।
अब अब हाँ। करेक्ट।
तो बहुत इशू है, जैसे यहाँ पे नेशनल कैड स्टैंडर्ड होती है, उनके अनुसार आपको चलना होता है, एनसीएस जिसको हम कहते हैं, तो वो हर कंट्री फॉलो करती है।
करेक्ट।
तो we are learning, that is fine, but will have to move one step ahead, and I am damn sure sir you have experience, you are very expert, so only you can rescue all of persons from that particular scenario.
correct. ठीक है, इसके अभी इसके अंदर नहीं जा पाऊंगा क्योंकि अभी कैसे है ना कि यहाँ पर जो लोग हैं इनके डाउट्स भी सॉल्व करना जरूरी है, तो बोले कि सर मेरा डाउट ही नहीं खत्म किए। ठीक है, तो मुझे ये मेरे नंबर दिया हुआ है, एक बार मुझे कल कॉल कर देना। ठीक है, तो आ, क्या बोलते हैं, मैं उसके रिगार्डिंग तुमसे Discuss करूंगा, will do something for that.
Okay sir.
Okay चलेगा। देवाशीष आप भी अपना डाउट पूछ लीजिए दोस्त। देवाशीष आपका भी कोई डाउट है? एंड थोड़ा जल्दी पूछेंगे तो अच्छा रहेगा क्योंकि आजिम का भी डाउट है। यस आजिम आप तब तक पूछ लीजिए, उसके बाद देवाशीष जैसे होंगे तो कर लेंगे। आजिम
हेलो सर।
हेलो, यस आजिम बोलो।
सर अब मैंने किया है civilengineering से और अब थर्ड ईयर को है डिग्री के लिए।
ओके ओके, थर्ड ईयर अभी जस्ट थर्ड ईयर में हो? थोड़ा आजिम क्लियर करना। हेलो, यस सर, यस आजिम बोलो। थोड़ा नेटवर्क का प्रॉब्लम लग रहा है यार इसका।
थर्ड ईयर
आजिम थोड़ा नेटवर्क में आ जाना दोस्त।
थर्ड ईयर में हूँ सर मैं अब।
हाँ बोलो बोलो।
थर्ड ईयर में हूँ सर मैं अब।
ओके
तो अभी कॉलेज का नेचर, कॉलेज का प्लेसमेंट बैकग्राउंड देख के सर ऐसा लग रहा है कि कॉलेज में सिर्फ थर्टी या ट्वेंटी फाइव परसेंट ही प्लेसमेंट हो रही है सिविल के लिए।
ज्यादा बोल रहे हो <laughs> और कम ही हो सकता है।
तो फिर हाँ सर वैसे ही, क्योंकि ये साल ये ये साल हुई थोड़ी अच्छे से नहीं क्या।
हाँ हाँ नहीं हुई तो वही।
तो अब घर की कंडीशन ऐसी है कि बी
बोलो बोलो बोलो, कंप्लीट कंप्लीट करो।
बी ही होते के साथ है जॉब जॉब की गारंटी नहीं कि जैसे मैं यही कोर्स कर लूँ, यही स्किल सीख लूँ तो बी के कंप्लीट होते ही मैं जॉब के लिए अप्लाई करूँ तो मेरे हाथ में ऐसा जॉब रहे कंपलसरी। नहीं तो सर अभी जैसा मेरे दोस्त लोग है ना, वो बी के बाद कोर्सेज कर रहे हैं, ये वो कर रहे हैं, फिर उनको वन ईयर वैसा ही जा रहा है, फिर उसके बाद प्लेसमेंट का वो बहुत दिक्कत आ रही है।
करेक्ट,
तो मैं चाहता हूँ सर ऐसा बी कंप्लीट होती ही मेरे को जॉब लगे और मैं थोड़ा मेरी फैमिली को हेल्प करूँ सर।
बहुत अच्छी सोच है तुम्हारी आजिम, जस्ट थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगा, इसको क्लियर करते हैं। देखो सबसे पहली चीज़ तो ये मत सोचो कि बी कंप्लीट होते ही मुझे जॉब मिले, ये गलत है। क्यों गलत है?
हम्म
बी के बेस पे कोई जॉब नहीं है मार्केट में। बी के बेस पे, बी या बीटेक के बेस पे कोई जॉब नहीं है।
हम्म yes
जॉब कैसे, किस चीज़ के लिए जॉब मिलेगा, सीधी सी बात बताओ।
yes
सीधी सी बात होती है, जॉब मिलता है काम के बेसिस पे। तो अब कंपनी पूछती है मेरा काम क्या करके दोगे, ठीक है।
yes sir.
तो काम करने के लिए क्या चाहिए? काम करने के लिए चाहिए स्किल्स, और स्किल्स भी ऐसी चाहिए जो कि सिर्फ इंट्रोडक्शन ना हो।
Yes
जैसे कि मैं अगर बोलूं कि आ, क्या बोलते हैं, आ, आ, मुझे एज अ कुक तुम हायर कर लो अपने घर में, फिर मैं बोलूं कि मुझे सब्जी, आ, मैं जानता हूं कि सब्जी बनाते कैसे, मैंने कॉलेज में पढ़ा था, मसाला डालते हैं, हल्दी डालते हैं, जीरा डालते हैं, ऐसे ऐसे ब्राउन कर देते हैं, जल के सब्जी बन जाती है।
जी
ये क्या हो गया, मैंने किताब में पढ़ा था। जब तुम्हारा नॉलेज इस लेवल का रहेगा कि स्किल सीखा भी बट ऐसा कि जैसे किताब में सीखे थे, तो जब तुम कम जाओगे मेरे, मैं मैं सॉरी मैं अपने आप को बोल रहा हूँ, तो मैं जब कंपनी में जाऊंगा, तुम्हारे घर जाऊंगा और मैं सब्जी बनाना स्टार्ट किया, तो दूसरे दिन तुम बोलोगे भैया रहने दो, हम ऐसे ही सब्जी खा लेंगे, मुझे कुक की आवश्यकता नहीं है।
जी जी
मतलब कुल मिलाकर तुम हमको नहीं रखोगे एज अ कुक, क्योंकि मैंने सीखा तो सब्जी बनाना, स्किल सीखा, बट स्किल इस लेवल पे नहीं सीखा कि सब्जी एटलीस्ट ऐसी बना के दिखा दूं कि गले के अंदर चली जाए। मैं नहीं कर रहा हूं शाही पनीर बनाना है, समझ गए।
जी
तो अभी तुम ऐसी स्किल्स को सीखने की कोशिश करो। सो देवाशीष माइक ऑन करें, थोड़ा सा रुक जाइए देवाशीष। तो अभी ऐसा अभी तो तुम पहली बात तो अभी तुम मत सीखो, अभी तुम गुरुकुल में मत आओ आज, क्योंकि अभी सीखोगे तो गुरुकुल का मेन फायदा पता है क्या है, अभी सीखो और अभी इंटरव्यू दो, ये सबसे बेस्ट है गुरुकुल का। गुरुकुल में ऐसा होता है कि तुरंत इंटरव्यू की प्रिपरेशन होती है और तुम अभी कर लोगे तो तुम्हारे लिए बेनिफिट नहीं है, ठीक है। मैं वो इंसान नहीं हूँ कि मैं बोल दूँ नहीं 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 अभी कर लो बहुत अच्छा हो जाएगा, ये सब मतलब अभी शायद ज़्यादा तो लोग मुझे नहीं जानते होंगे, ऐसा कोई हम चीज़ बोल ही नहीं सकते जो गलत होगा। तो ये जानो कि अभी तुम्हारे लिए गुरुकुल अच्छा नहीं है दोस्त, गुरुकुल तुम करना फाइनल ईयर में, ठीक है, मतलब फोर्थ ईयर में। तो बोलोगे सर कैसे जॉब स्किल कैसे एक्वायर कर लें, तो डिग्री के लेवल के लिए मैंने बहुत अच्छा एक कोर्स बनाया हुआ है जिसके बारे में भी आकिब भी डिस्कस किए और भी आ, क्या बोलते हैं अक्षता और कई लोगों ने शेयर किया, अरुण ने शेयर किया कि ऑल इन वन करके कोर्स बनाया हुआ है मैंने, ठीक है।
जी
ऑफर वगैरह आए तो ऑल इन वन को रजिस्टर कर लेना। उसमें आ, क्या होगा दोस्त कि तुम्हारा बेसिक ऑफ द engineering काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगा। मैं ये नहीं बोलूँगा हंड्रेड परसेंट, वो झूठ बोलते हैं लोग, बेसिक काफ़ी हद तक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद तुम उसको पढ़ के रखे रहो, जैसे ही फाइनल ईयर में जाना मेरे को कांटेक्ट करना, मेरी टीम को किसी को भी कांटेक्ट कर लेना, जो भी मेरी बैच चलती रहेगी, ठीक है, उस बैच में गुरुकुल करना, अभी मत करो।
जी जी
ठीक है? और वहां पर मैं तुम्हें इस लेवल पे पहुंचा दूंगा कि तुम इंटरव्यू में जाओगे तो पांच इंटरव्यू में गए तो एक में जरूर फोड़ के आओगे, चार में हो सकता है रिजेक्ट हो जाओ।
जी।
ये भी नहीं, ये नहीं बोलूंगा कि सब में हो जाओगे, इतना टैलेंटेड कोई नहीं होता है कि सब में हो जाए, ठीक है?
जी जी
तो पांच में से एक में जरूर हो जाओगे।
जी जी जी।
क्लियर है?
सर मैं मैं सर वो मैं ये सोच रहा था कि अभी थोड़ा पीसी सेटअप कर लेता हूँ और थोड़ा घर से थोड़ा सीखना चालू कर दे, जैसे ऑटो कैड revit वगैरह हो गया, घर पे से सीखना चालू कर दे तो मेरे को आगे आसानी होगी नहीं क्या सर एक्वायर करने के लिए नॉलेज।
बोलो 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 बोलो। कर करेक्ट। उसके लिए तुम कहीं पैसे मत डालो, उसके लिए तुम पैसे मत डालो कहीं पर, लैपटॉप पे पैसे डालो,
नहीं नहीं। जी सर सर वही थोड़ी क्यूरी थी कि कैसे आप स्टार्ट करेंगे क्या?
ठीक है? हाँ, तुम लैपटॉप सिंपल सा ले लो एक, ठीक है? लैपटॉप लेने के बाद अपना जो ऑल इन वन का Unique Civil ऐप है तुम्हारे पास, ठीक है? तो वो ऐप, ये व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लो, ग्रुप चैट बॉक्स में है, तो वहाँ पे तुमको ग्रुप, सॉरी इसका ऐप का लिंक दिलवा दूंगा।
नहीं सर, Unique Civil नहीं।
ऐप में all in one course को देख लेना, उसको रजिस्टर कर लेना।
जी
उसके अलावा उसमें क्या हो जाएगा, तुम्हें ऑटोकैड का सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, स्टैट का मिल जाएगा, revit का, सबका सॉफ्टवेयर तुमको मिलेगा, मेरी टीम तुमको सब देगी, ठीक है? पहला चीज तो ये हो गया।
जी,
दूसरा चीज, आज के टाइम में सबसे अच्छा सोर्स है यूट्यूब। ऑल इन वन से मैंने गाइड कर दिया कि ऑटो कैसे कैसे सीखना है, स्टैट प्रो कैसे सीखना है, उसके बाद लाखों वीडियो यूट्यूब पर रखे हुए हैं, ठीक है?
हाँ।
तो मेरा मेरा गाइडेंस प्लस वो video, that is hundred percent sufficient, ठीक है?
हाँ,
तो अभी उसको सीखो, नेक्स्ट ईयर में जब जाना, लास्ट सेमेस्टर में जब रहना, तब मुझे कांटेक्ट करना, क्योंकि गुरुकुल में अगर तुमने तीन महीने में तुमको तैयार कर दिया तो ये फिक्स मान लो कि इंटरव्यू तुम तोड़ दोगे, लेकिन अभी तुम्हें जॉब करना नहीं है तो फिर करके करोगे क्या, ठीक है?
thank you sir. जी जी सही।
तो अभी मत करो, नहीं तो सब भूल जाएगा और तुम्हारा उसमें पैसा भी खराब होगा, फिर से करना पड़ेगा। बेटर है वेट करो लास्ट ईयर का, ठीक है?
Thank you sir.
ओके जी, चलो एक क्वेश्चन भाई आ, इन्होंने पूछा हुआ है, आ, मे मेघराज जी ने पूछ रहे हैं। मेघराज आप अपना क्वेश्चन पूछ लीजिए दोस्त, उसके बाद देवाशीष कुछ पूछना चाहेंगे।
हेलो सर.
यस मेघराज बोलो।
हेलो सर, मैं कर्नाटक से हूँ सर।
यस यस का बोलो मेघराज।
सर अभी BIM सॉफ्टवेयर सीखने के बाद करियर ग्रोथ क्या है सर? अभी जॉब तो बहुत कम है सर।
BIM में
BIM हाँ सर, हर इंडस्ट्री में जॉब बहुत करियर नहीं है बोल रहे हैं सर।
मैं मैं बहुत बोलूंगा नहीं, दिखाता हूँ, ठीक है?
हाँ। हाँ सर।
मैं BIM के बारे में बात कर रहा हूँ, जैसे तुम बोल रहे हो उसके हिसाब से मैं दिखाता हूँ BIM में जॉब, ठीक है?
हाँ सर।
अब लो तुमको दिखाओ यहाँ पर, तुमको कुछ नहीं करना है, जस्ट गूगल करना है, ठीक है?
हाँ सर।
और मैं यहाँ पर आपके लिए गूगल ओपन करता हूँ और गूगल पे जस्ट लिखते हैं कि BIM जॉब्स कहाँ पर सर्च करना, चलो मुंबई में सर्च कर लेते हैं, काफ़ी अच्छी जगह है, ठीक है।
हाँ
अब देखो 19 घंटे पहले एक ओपनिंग आई हुई है जहाँ पर इनको क्या चाहिए, BIM मॉडुलर चाहिए, ठीक है। एक ओपनिंग चल रही है कंसिस्टेंट engineering कंसल्टेंट, वैसे मुंबई की बात कर रहा हूँ, अभी एक जगह को ओपन किया मैंने, ठीक है। उसके बाद एक ओपनिंग चल रही है रुस्तम जी करके है, उनके यहाँ बीम मैनेजर की ओपनिंग है, ठीक है।
हाँ
तो अपन बोलने से अच्छा है यहाँ पर देख सकते हैं कि बी मॉडुलर की एक प्रोफाइल यहाँ पर चल रही है, आर्चरीज बहुत अच्छी कंपनी है, किसी और का माइक ऑन है तो प्लीज़ ऑफ कर देना दोस्त।
हाँ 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 सर
और उसके बाद दोस्त यहाँ पर नीचे आओ, देखो यहाँ पर ए सिस्टम में चल रही है, डी ट्वेंटी थ्री में चल रही है, ठीक है। सिविल थ्री डी करके एक है यहाँ पर, जियो टेक्निकल यूके प्रोजेक्ट करते हैं, इनके यहाँ चल रही है। रुस्तम जी में एक और चल रही है, जूनियर बीम मॉडुलर की एक और यहाँ पर चल रही है। तो आप देखो यहाँ पर जॉब बीम के अंदर जो है जॉब की कमी नहीं है, बट बीम सबको आता नहीं, ये प्रॉब्लम है, ठीक है।
हाँ सर।
तुम किसी और प्रोफाइल के बारे में बात करोगे तो हम बोल देंगे कि हाँ भाई कम है, लेकिन बीम में इस समय मार्केट में सफिशियंट जॉब है मेघराज, उसका तो टेंशन ही मत लो।
हाँ
हाँ टेंशन ये लो कि जो उनको चाहिए वो मुझे आता है क्या,
हाँ सर हाँ सर
प्रॉब्लम यहाँ है। प्रॉब्लम ये है कि जो कंपनी को चाहिए वो हमें आता नहीं है।
हाँ
कंपनी को चाहिए कि ये हमको ऐसा बंदा चाहिए जिसको ये ये चीजें आती हो और हम उसके लिए एलिजिबल नहीं है, तो प्रॉब्लम हम में हो सकती है, कम ओपनिंग है, ठीक है।
हाँ
तो उसका टेंशन फ्री हो जाओ। और क्या बोलते हैं, अपना जो गुरुकुल है इसका मेन कॉन्सेप्ट ये है कि आप सिलेबस मत देखो, मैं सिलेबस को नहीं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर, मैं पढ़ाता हूँ कि कंपनी को क्या चाहिए, ठीक है।
हाँ सर हाँ सर
तो आपको ये बता दूंगा कि भाई कंपनी को क्या चाहिए।
हाँ सर
मान लीजिए करंट में ऐसा हो रहा है कि कंपनी में कुछ और चीजें पूछने लगे, हो सकता है मुझे ना आए, ये मत सोचना कि मेरे को बहुत कुछ आता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है।
हाँ
हो सकता है मुझे ना आए, बट मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं उस चीज को सीख के तुमको सिखाऊं, ठीक है।
हाँ सर
इसके लिए मैं कमिटमेंट दे सकता हूं कि अगर कोई चीज ऐसी है जो कंपनी में पूछ रहे हैं, मुझे नहीं आता, सिलेबस में नहीं है, उसको जाने दो, ठीक है, मैं सीख के सिखाऊंगा, ठीक है।
हाँ सर
और यही एक्चुअली में मेरा रोल है एज अ मेंटर, क्योंकि मैं टीचिंग नहीं कर रहा हूँ कि ऑलरेडी तुमको वीडियो कोर्स तो दे ही रहा हूँ ना सीखने के लिए।
ओके सर
मेरा काम है मेंटरशिप करना, और मेंटर का काम यही है सीख के सिखाना।
हाँ सर
मैं सिखाऊंगा दोस्तों को, ठीक है। तुम अगर मेरे पास आते हो चार महीने के लिए तो ऐसा मैं कुछ नहीं छोड़ूंगा कि एक इंटरव्यू में पूछ रहे हैं और तुम्हें ना पता हो, ठीक है, चलेगा।
ओके ओके हाँ सर। ओके सर सर और कोर्स करने के बाद इंटर्नशिप भी प्रोवाइड करते हो क्या सर?
और बोल यस, इसमें सिक्स मंथ की इंटर्नशिप का लेटर देंगे तुमको, इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट देंगे, प्लस एवरी सॉफ्टवेयर का अलग से सर्टिफिकेशन भी देंगे।
हाँ
मान लो कहीं पर चाहिए कि उनको revit का सर्टिफिकेशन चाहिए तो एक सर्टिफिकेशन भी देंगे, सिक्स मंथ का इंटर्नशिप लेटर भी देंगे, और ये जब कि एज एक्सपीरियंस काम करेगा उसके बाद सिक्स मंथ का इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट भी देंगे, ये सब कुछ
हाँ इंटर्नशिप कहाँ कहाँ रहेगा सर?
इंटर्नशिप ये ऑनलाइन इंटर्नशिप है जो तुम कर रहे हो मेरे अंडर में। इंटर्नशिप मतलब क्या होता है?
हाँ सर।
लर्निंग करना, ठीक है। जो तुम मेरे अंडर में ये लर्निंग कर रहे हो तो इसमें ये रहेगा कि सिक्स मंथ तुमने मेरे अंडर में एज अ इंटर्न काम किया हुआ है।
हाँ सर।
क्योंकि <coughs> अपनी ट्रेनिंग में कई ढेर सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स आ जाते हैं मेरे पास जो लाइव वाले होते हैं, जो मैं आप ही लोगों से करवाता हूँ, मैं कोई अलग से टीम नहीं रखता उसके लिए, ठीक है।
ओके।
तो तो उसमें क्या होता है कि कम से कम ये तो मान के चलो कि पाँच छः प्रोजेक्ट तो तुम्हें लाइव मिल ही जाएंगे, ठीक है।
ओके हाँ। हाँ सर।
तो उसका एक बेनिफिट मिल जाएगा। अब उसमें होता है क्या है कि बीस लोग बनाओगे जिसमें से चार पांच लोगों का अच्छा होगा, जिसमें से दो तीन लोगों का बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, <coughs> तो जिनका बहुत अच्छा होगा उसको मैं सबमिट कर दूंगा, बाकी लोगों का मैं डिलीट कर दूंगा, काम तो हो गया ना, ठीक है।
हाँ सर। हाँ सर। ओ,
तो इसमें एक बेनिफिट हो जाता है कि तुम्हारे पास इंटर्नशिप लेटर आ जाता है। तो क्या होता है, कंपनी का कैरियर का जो गैप होता है, भाई मैं तुम्हें, कंपनी क्या पूछेगी, why should I hire you for the this profile, <coughs> क्योंकि मैंने सिक्स मंथ के लिए आपको ट्रेनिंग दिया हुआ है ना, तो आप बोल सकते हैं I completed my six month internship in this profile, I know each and everything what required for your company. वो बोलेंगे कहाँ सीखा, ये देखो इंटर्नशिप में सीखा हुआ, मैं रिज्यूम में लिखवा देता हूँ कि हम क्या सीख रहे हैं, ठीक है, ऑटोमेटिक।
हाँ सर।
और भी ऐसे लिखवाता हूँ, उसका एक अलग तरीका है, वो क्लास में डिस्कस करेंगे कि क्या बोलते हैं, आप उस कंपनी को जो चाहिए वही चीज लिखो यहाँ पर कि हमने ये चीज सीखा हुआ है। जैसे उस कंपनी को चाहिए कि आ, क्या बोलते हैं आपको स्कैन टू बीम का नॉलेज चाहिए, तो मैं आपके रिज्यूम में एडिट करवा देता हूँ, स्कैन टू बीम लिख डालो।
हाँ सर।
उस कंपनी को चाहिए कि जीए ड्राइंग का नॉलेज होना चाहिए, तो मैं तुम्हारे रिज्यूम में ऐड करवा दूंगा जीए ड्राइंग्स। जो उनको चाहिए हमारे रिज्यूम में होगा, ऑटोमेटिक रिज्यूम शॉर्ट लिस्ट हो जाएगा।
हाँ सर।
इसका एक तरीका होता है, चलो छेड़ी दिए तो बता देता हूँ। एटीएस, <clears throat> तुमको लोग को क्या होता होगा, तुम लोग कई जगहों पे अप्लाई करते होगे, आ, क्या बोलते हैं, ऐसा आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है, अच्छे क्वेश्चन है आपके काफ़ी ज़्यादा, मैं एक एक कर कोशिश करता हूँ जितना हो सकता है, अदरवाइज मेरी टीम आपको कॉल करेगी। अंकित आप अगर हैं तो ऐसा को कांटेक्ट कर लीजिएगा प्लीज़, जो भी इनके डाउट होंगे। अगर मैं इधर सॉल्व नहीं कर पाया तो हम इनको बाई कॉल कर देंगे, बट करेंगे जरूर। तो पहले हम क्वेश्चन ले लेते हैं भाई, आ, इनका काफ़ी अच्छा है। तो उसमें क्या होता है मेघराज की आ, जो अपनी बीम की कंपनियां हैं, ठीक है, वहां पर जो जो चीज़ चाहिए होता है अगर वो हमारे पास नहीं है तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, अप्लाई, जैसे कि तुमने सौ जगह पर अप्लाई किया, कहीं से शॉर्ट लिस्टिंग ही नहीं आ रहा है। उसका रीज़न क्या होता है? उसका रीज़न ये होता है क्योंकि उनके पास हजारों लोग आ, क्या बोलते हैं क्वेश्चन पूछने के लिए होते हैं, सॉरी रिज्यूम भेजने के लिए होते हैं। अब किसकी शॉर्ट लिस्टिंग आए, किसकी शॉर्ट लिस्टिंग आए समझ में नहीं आता। तो कंपनी खरीद लेती है सॉफ्टवेयर जिसका नाम रहता है एटीएस। तो एटीएस में डाल देती है रिक्वायरमेंट एक तरफ और एक तरफ डाल देती है आपके रिज्यूमे को। तो एटीएस चेक करता है कि क्या आपका रिज्यूम एटीएस फ्रेंडली है, एटीएस में जो जो जरूरत है वो क्या आपके रिज्यूम में है, अगर है तो शॉर्टलिस्ट कर लेती है, अगर नहीं तो फायर कर देती है। तो रेटिंग कर देती है कि टॉप ट्वेंटी सीवीए है, इसके नीचे की सीवीए है।
कंपनी क्या करती है, कंपनी केवल टॉप ट्वेंटी सीवी को देखती है, उसी में शॉर्ट लिस्टिंग, उसी में इंटरव्यू, बाकी सबको रिजेक्ट कर देती है। और हम सब सोचते हैं कि यार सौ सौ जगह अप्लाई किया, शॉर्ट लिस्टिंग क्यों नहीं आ रही है? शॉर्ट लिस्टिंग इसलिए नहीं आ रही क्योंकि एटीएस ने हमारे रिज्यूम को रिजेक्ट कर दिया है। तो एटीएस फ्रेंडली रिज्यूम बनाने का एक टेक्निक होता है जो कि डेप्थ में हम लोग क्लास के अंदर डिस्कस करते हैं कि क्या रखो कि पकड़ ले, क्या रखो कि छोड़ दे, उस तरीके की टेक्निक होती है, तो उसके अकॉर्डिंग शॉर्ट लिस्टिंग आती है। और कोई डाउट है मेघराज? ठीक है, okay Okay जी, मोस्ट वेलकम.
Sir thank you sir.
देवाशीष अपना क्वेश्चन पूछ लो जी।
हाँ sir good evening sir.
Good evening, good evening.
Sir मेरा डाउट ये है कि सर वो स्ट्रक्चर में जॉब मिलने की जल्दी चांसेस मतलब जल्दी जॉब मिलने का चांसेस कहाँ पे स्ट्रक्चर में कि बी आई में सर?
<coughs> जल्दी की बात करोगे तो क्या बोलते हैं, मैं तो क्लियर ही बोलता हूँ भाई, BIM है। ज्यादा ज्यादा पढ़ने
Sir future sir future growth future growth sir कहाँ पे सर होगा सर ज्यादा?
फ्यूचर ग्रोथ अगर तुम अपने अपने रोजगार के तौर पे देख रहे हो तो स्ट्रक्चर में
क्योंकि सर मेरा सर मेरा बीटेक से अभी चार पाँच साल का वो साइट पे एक्सपीरियंस है सर तो अभी क्या करूँ थोड़ा समझ में नहीं आ रहा।
BIM, BIM सोचना ही नहीं है, BIM। अगर कैरियर गैप है तो BIM सबसे अच्छा है, ठीक है। स्ट्रक्चर्स में तुमको करना ही नहीं चाहिए, तो तुम बोलोगे सर मुझे करना, मैं मना कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि स्ट्रक्चर में जल्दी जॉब नहीं लगेगी।
तो सर क्यों सर रीजन?
तुम्हें कैसे है, तुम्हारे पांच साल का एक्सपीरियंस है, तुम्हारी सैलरी भी ठीक ठाक हो गई होगी। स्ट्रक्चर्स में जो सैलरी मिलती है स्टार्टिंग में थोड़ी कम मिलती है, ठीक है।
सर
हाँ, आज से दस साल बाद, आज से पांच साल बाद एक BIM और एक स्ट्रक्चर्स में <coughs> BIM वाले की सैलरी की शुरुआत ज़्यादा अच्छे से होती है, स्ट्रक्चर वाले की लो होती है।
सर
बट पाँच साल बाद स्ट्रक्चर वाला ज़्यादा कमाता है, BIM वाला लगभग उसके आसपास ही रहेगा, बट कम रहेगा, ये फिक्स है। उसका रीज़न क्या होता है ना कि स्ट्रक्चर वाला बाद में फ्रीलांसिंग दबा के करता है, प्रोजेक्ट लेगा, घर पे बैठ के करेगा <coughs> या फिर अपने असिस्टेंट रख देगा, वो करेंगे, वो एक जगह जॉब अलग कर रहा है, तो उसको दो इनकम सोर्स बन जाते हैं बहुत जल्दी स्ट्रक्चर वाले को। BIM वाले को ये थोड़ा सा टाइम लग जाता है सब चीज़ स्टेब्लिश करने में। हाँ, एक लड़का था और कुछ और भी अच्छे लड़के हैं जो कर रहे हैं, पहले जैसे BIM से स्टार्ट किया अपने कैरियर को, बाद में स्ट्रक्चर्स में ऐड कर दिया और दोनों साथ लेके चले गए, वो उनका तो मजा ही अलग रहता है। वो सबसे बेस्ट करते हैं जो बाद में दोनों को मिक्स कर लिए। तो अभी स्ट्रक्चर्स में करो और सॉरी BIM में करो, इन फ्यूचर जब भी आपको वक्त मिले, जैसे कि अभी मैंने किसी को बोला था, आकिब को बोला और किसी को बोला कि भाई आप धीरे धीरे एक और प्रोफाइल अपडेट करते रहो जिससे कि बाद में मिक्सअप करके चल पाओ, ठीक है।
ठीक ठीक है सर।
और जो साइट इंजीनियर है वो ओके चलेगा।
ठीक ठीक है sir thank you sir.
जो साइट इंजीनियर है, अगर आप क्वेश्चन नहीं भी पूछ रहे हो तो जान लीजिए <coughs> आपके लिए BIM ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। और जो लोग एमटेक किए हुए हैं, जो बीटेक में अच्छी पकड़ रखते हैं, अच्छा नॉलेज है, उन लोगों के लिए स्ट्रक्चर सबसे अच्छा है, क्योंकि स्ट्रक्चर का इंटरव्यू टफ होता है। चलिए सनी के क्वेश्चन लेते हैं, थोड़ी मेरी खांसी आ रही तो ज़्यादा नहीं करेंगे। डाउट नेक्स्ट सेशन पर रखेंगे नितिन, अलग से उसका सेशन रखेंगे इंडिविजुअल बैच का। अभी आज सिर्फ इनके लोग के जो कॉमन डाउट्स है उसको कंप्लीट करें दोस्त। सनी अपना क्वेश्चन पूछ लो।
चेतक आप, हाँ जी, good evening, good evening Sunny, बोलो।
हेलो good evening सर मेरा ये क्वेश्चन है, सेम ही लास्ट भाई का था जो उनकी स्ट्रक्चर में बना है या BIM में बना है, कौन सा बेस्ट रहेगा अभी?
अब तुमको तुमको अगर मैं दो सब्जेक्ट दूं तो तुम क्या पढ़ोगे? एक देता हूं मैं तुमको construction मैनेजमेंट का सॉफ्ट सब्जेक्ट और एक देता हूं सोम। तुम किसमें क्या पढ़ना चाहोगे दोनों में से?
एस एफ डी बी एम डी रहेगा तो मैं सोम में जाऊंगा।
सोम में जाओगे, इसका मतलब स्वाभाविक सी बात है तुम्हें मैथमेटिक्स पसंद है,
हाँ।
ठीक है, इसका मतलब स्वाभाविक सी बात है तुम्हारे लिए स्ट्रक्चर्स बेस्ट है, ठीक है। अगर तुम BIM करोगे भी तो लॉन्ग टर्म में तुम्हें ऐसा फील होगा कि मैं स्ट्रक्चर्स में जाऊं, तो स्ट्रक्चर्स तुम्हें करना चाहिए, ठीक है।
हम्म हम्म।
स्ट्रक्चर का मतलब है calculation, you like that, you telling that कि आपको एस एफ डी डी पसंद आएगा, तो स्वाभाविक सी बात है आप स्ट्रक्चर्स में करियर बनाइए, <coughs> थोड़ा टाइम लगेगा, लगने दीजिए, बट लॉन्ग टर्म में आप मजे करोगे, आपको एंजॉय होगा ना उस चीज को करके। क्योंकि बाद में क्या होता है ना सनी की मंडे टू सैटरडे करते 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 इतना बोर होता है ना, अगर आप अपने मन पसंदीदा काम नहीं कर रहे हैं तो आपको लगे कैसी जिंदगी जी रहा हूँ, फ्रस्ट्रेशन, पता नहीं क्या क्या होता है जो बाद में महसूस होता है।
जी।
तो बेटर है।
सर ऑलरेडी साइड होता है बहुत।
हाँ हाँ, साइट पे क्यों होता है? क्योंकि तुम्हारा इंटरेस्ट नहीं है ना उस चीज में,
इंटरेस्ट नहीं है रोज सर, मगजमारी बढ़ता ही जाता है, कभी मैनेजमेंट का रहता है, कभी कुछ रहता है।
और प्लस वो मगजमारी तुम्हें पसंद नहीं है, ये भी है मान लो।
तो मगजमारी करेगा।
<laughs> मुझे कुछ ऐसे मेरे दोस्त हैं जो साइट पर ज्यादा एंजॉय करते हैं, ऐसे भी दोस्त हैं मेरे जो साइट पर बहुत ज्यादा एंजॉय करते हैं, बट उनका एक अलग वे ऑफ कल्चर है ना, वो एंजॉय कर रहे हैं उस चीज को लेके। बट ऐसे बहुत से दोस्त हैं जो बोलते हैं नहीं यार शांति का जीवन चाहिए, ठीक है, वो कर रहे हैं वो ऐसे काम, ठीक है, कोई BIM में कर रहा है, कोई ऐसा बोला नहीं सर या नहीं यार मुझे कैलकुलेशन करना अच्छा लगता है, मैं वो स्ट्रक्चर्स में अच्छा कर रहे हैं, कोई स्ट्रक्चर कंसल्टेंट बन गए हैं, अपना खुद का ऑफिस डाल रखा है, चार छह असिस्टेंट रखे हुए हैं, आराम से वो भी जी रहे हैं। बट वही अच्छा कर रहे हैं लॉन्ग टर्म में सनी, जिनको अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग काम मिल रहा है, वो हैप्पी भी है, ठीक है।
जी सर।
तो कोशिश करो, अगर तुम्हारा, मैं जो समझ पा रहा हूँ, जैसे तुम बोल रहे हो कि मुझे एस एफ डी पसंद है, तो मैं तुमको यही कहूंगा कि भाई स्ट्रक्चर्स में बनाओ, बेस्ट है। और अगर तुमने मेरा ऑल इन वन लिया होगा तो तुम्हें जज भी हो गया होगा, नहीं लिया है तो बाद में कर सकते हो, या फिर बैच में आके भी कर सकते हो कि तुम्हें फिक्स है। अगर मेरा जो आठ साल का एक्सपीरियंस हो इसी से रिलेटेड है, तो इसलिए मैं बता सकता हूँ कि तुम्हारे लिए तो स्ट्रक्चर्स बेस्ट है, बट मैं डिसीजन नहीं लूंगा, डिसीजन तुम्हारा है। हाँ ये जरूर बोलूंगा, मैथमेटिक्स टर्म मतलब होता है स्ट्रक्चर्स, और क्रिएटिविटी का मतलब होता है BIM बेस्ट के लिए, ठीक है, चलेगा।
जी सर।
एक क्वेश्चन ले लेता हूँ भाई, आ, क्या बोलते हैं, विश्वजीत का, विश्वजीत नहीं तो रह जाएंगे, और फिर एक अरुण का लेके नमस्ते करेंगे आज के बैच को। नेक्स्ट संडे को फिर रखेंगे क्यू एन ए। चेतक करा गया क्वेश्चन सर, इसके बाद चेतक।
हेलो सर।
हाँ विश्वजीत बोलो ना।
अ, सर मेरा दो क्वेश्चन था। एक था आपका ये डिप्लोमा के बाद अ, हम लोग क्या मतलब कैसे करियर को ग्रो करें, और एक था आपका ये मतलब जॉब के साथ साथ कौन सा मतलब बीटेक कर सकते हैं क्या?
हाँ, जॉब के साथ बीटेक कर सकते हो, पहली बात तो ये याद रखो। और कई ढेर सारे कॉलेजेस हैं जो कराते हैं।
वो कैसे कर सकते हैं, कहाँ पे कहाँ पे कर सकते हैं कुछ?
एमपी में बहुत से कॉलेजेस। तुम कहाँ से हो? तुम जहाँ तक वेस्ट बंगाल से होंगे, दत्ता जी हो? बंगाल से हो? कोलकाता?
हेलो।
हेलो, कहाँ से हो तुम विश्वजीत?
मैं असम से हूँ।
आसाम से हो, ठीक है। तो अभी देखो बंगाल में कई ढेर सारे से कॉलेज है, बंगाल तुम्हारे यहाँ से पास पड़ेगा जहाँ तक है। तो तो कई ढेर सारे कॉलेजेस हैं जो कि ऑलरेडी ये कराते हैं।
हाँ।
बाकी तुम एमपी में कर सकते हो, मध्य प्रदेश में, वो तुम्हारे आसपास भी बहुत से कॉलेज है। लगभग हर कॉलेज आज के टाइम में डिग्री करा रहा है जो कि आप कर सकते हो। अब उसमें प्राइवेट और रेगुलर दोनों है, तो ज़्यादातर जगह रेगुलर ही करना पड़ेगा। दूसरी चीज़, डिप्लोमा के बाद अगर कैरियर बनाना है दोस्त, तो तुम्हें BIM में ही बनाना चाहिए, क्योंकि स्ट्रक्चर्स की एलिजिबिलिटी होती है मिनिमम डिग्री, ठीक है।
हम्म,
तो अभी डिग्री करने में तो तुम्हें समय है, तो बेटर है कि तब तक तुम BIM में अपना कैरियर स्टेब्लिश करो और साइड बाय साइड अपनी डिग्री को कंप्लीट कर लो, फिर डिग्री के बाद तुम चाहे जो करो। समझ गए?
मतलब अ, हाँ ठीक है ठीक है।
बोलो बोलो बोल दो बोल दो बोल
हाँ, मतलब ए, ए, ये था मतलब डिग्री के साथ साथ मतलब जॉब नहीं कर सकते क्या?
कर सकते हो। फिर उसमें दिक्कत ये होती है, कंपनी पूछती है कि तुम कर क्या रहे थे, तुम डिग्री कर रहे थे कि जॉब कर रहे थे। तुम बोलोगे जॉब तो बोलेंगे फिर डिग्री क्या टाइम पास क्यों कर रहे थे, तुम बोलोगे डिग्री तो बोलेंगे जॉब क्या टाइम पास में कर रहे थे। एक्सपीरियंस काउंट नहीं हो पाता, ठीक है। जैसे कि मैं अपने फाइनल ईयर में मैं जॉब में था एक्चुअली में, पार्ट टाइम ही करता था, अपना काम करता था, बट वो एक्सपीरियंस नहीं है। एक्सपीरियंस कब है? जब मैंने कॉलेज को छोड़ा। समझ गए विश्वजीत?
अभी न, हाँ मैं मेरे पास अभी तो चार साल का साइट का एक्सपीरियंस है।
हाँ, तो इसके बेस पे तुम BIM एक्सपर्ट बनो, BIM में तुम जॉब करो और साइड बाय साइड डिग्री को कंप्लीट करो, ये सबसे बेस्ट रहेगा तुम्हारे लिए, ठीक है।
ठीक है, थैंक यू।
ओके जी, और चेतक का क्वेश्चन ले लेते हैं, फिर अरुण सैनी का लेते हैं। यस चेतक बोलो। चेतक साहब तुम मुझे कॉल भी कर रहे थे क्या इधर बीच एक आज या कल में?
हेलो।
यस चेतक, कॉल किए थे क्या मुझे आज या कल में, या मैसेज कॉल कुछ?
लास्ट मैं लास्ट लास्ट मंथ में कॉल किया था आपको, कॉल कर रहा था।
लास्ट मंथ में किया था। हाँ बोलो बोलो।
जी सर। सर एक्चुअली मेरा सवाल ये था कि मैं 2014 से पास आउट हूँ।
दो हज़ार
14 से पास आउट हूँ।
चौदह से, ओके।
मैं अभी करंटली वर्किंग भी हूँ एमएनसी कल्पतरु इंटरनेशनल ग्रुप में।
कल्पतरु में।
हाँ, तो सर अभी मैं फ्लाईओवर मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर में हूँ। फ्लाईओवर अभी मेरा फ्लाईओवर में मेरा चल रहा है।
करेक्ट।
एक्चुअली क्या है कि हम लोग, मेरी वाइफ भी शायद आप मतलब आपकी जो क्लासेस है वो ज्वाइन किया है उमा भारती
हाँ हाँ। उमा, हाँ हाँ उमा उमा अ, मतलब तुम नागपुर से हो, राइट?
नागपुर से। हाँ सर।
हाँ समझ गया।
तो हम लोग क्या चल रहा है, हम लोग दोनों ना एक ही अ, इसमें मतलब क्या है कि इंफ्रास्ट्रक्चर में ये होता है कि अ, ज्यादा से ज्यादा एक सिटी में जहाँ भी प्रोजेक्ट होता है, ज्यादा से ज्यादा डेढ़ महीने, डेढ़ साल से दो साल तक एक जगह रह सकता है। उसके बाद प्रोजेक्ट कहाँ मिलेगा इसकी कोई गारंटी नहीं रहती।
करेक्ट है।
मतलब अभी रिसेंटली मैं जैसे अभी यहाँ पे नागपुर में मेरा प्रोजेक्ट है, साकुरी लखनी मेरे होम टाउन के करीब है।
हाँ
अभी रिसेंटली फिर हमें कंपनी को कानपुर मिल गया।
हाँ
अब ये है सर कि इसमें मेट्रो सिटीज में ही मिलेगा, इसकी कोई चांसेस कम होते हैं।
हाँ हाँ तो स्वाभाविक सी बात है।
हाँ। हाँ, तो उसमें क्या होता है कि अ, दो जैसे अ, मेरी जो पार्टनर है वो भी जॉब नहीं कर पाएगी ऐसे इसमें।
हाँ। करेक्ट करेक्ट।
मैं क्या है, मुझे मैं अभी डिसीजन ले रहा हूँ कि मैं भी ऑफिशियल जॉब में स्विच स्विच करूँ जाके एक मेट्रो सिटी हम लोग सेटल हो सके।
हम्म हम्म। आ, इस हाँ बोलो बोलो, कंप्लीट कर लो पहले, कंप्लीट कंप्लीट कर लो।
हाँ तो सर, जी सर। हाँ तो सर इसमें मुझे एक ये है कि मैं बीआईएम के थ्रू जाऊँ या फिर स्ट्रक्चर के थ्रू जाऊँ, क्योंकि मुझे अभी गैप भी हो चुका है अभी।
ओके। हाँ
लेकिन मैं बिल्डिंग में भी काम किया हूँ पहले अ, नाग पुणे में प्राइड पर्पल कंपनी में, वहाँ बिल्डिंग में काम किया था।
हाँ।
देन अभी मैं इंफ्रा में आ गया। तो सर ऐसा है कि एक थोड़ा सा मैं जहाँ तक जानता हूँ मेरे कलीग्स है तो बीआईएम में थोड़ा सा एक स्टार्टिंग में अच्छा जॉब मिल जाता है, पच्चीस तीस मिल जाती है, लेकिन देन आगे जो है वो उतना नहीं बढ़ पाता जितना टेक्निकल बंदा बढ़ता है, जैसे स्ट्रक्चर वाला या फिर एग्जीक्यूशन वाला।
नहीं ऐसा नहीं है, मतलब क्या उससे होता है ना ब्रदर, लोकेशन छोड़ना पड़ता है। जैसे कि मैं बोलूँ, अगर मैं अभी अ, कैसे मेरा तो रिसर्च है पूरा, तो जैसे नागपुर में हो आप, तो नागपुर में आपका ग्रोथ छः लाख आठ लाख तक का आराम से हो जाएगा, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
बट आप उसके आगे सोच रहे हैं तो फिर आपको पुणे सोचना पड़ेगा, मुंबई सोचना पड़ेगा, न- बैंगलोर सोचना पड़ेगा। जगह का बड़ा ज़्यादा प्रयास रहता है इसमें। जैसे मैं इलाहाबाद में हूँ, अभी इलाहाबाद में बीम का कोई बंदा पाँच लाख का पैकेज नहीं पाएगा, ठीक है।
हम्म हम्म
यहाँ पर कितना पाएगा, पंद्रह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार, पैंतीस हजार हद है, ठीक है।
बिल्कुल सर।
तो ये डिपेंड करता है, लोकेशन का भी बहुत बड़ा रोल रहता है इसमें।
ओके।
<coughs> अब मैं तुमसे एक क्वेश्चन बस इतना पूछना चाहूँगा, तुम्हारा जो सैलरी है, अ, पूछना नहीं चाहिए बट पूछना पड़ेगा, फिफ्टी के ऊपर है कि फिफ्टी के अंदर है?
सर फिफ्टी है अभी फिलहाल।
फिफ्टी है, ठीक है। तो देखो मेरा गेस्ट लगभग लगभग बराबर पे आता है, ठीक है।
हाँ बिल्कुल।
तो अ, क्योंकि हमें पता होता है कि लगभग इतना ही आसपास हो रहा होगा। तो अब इसमें देखो कैसे होता है कि अब इसमें थोड़ा सा ना अब तुम्हारा एकदम मिडिल में हो, ठीक है।
हम्म।
अब जैसे कि बीआईएम में फिफ्टी के ऊपर, हेलो, मैंने बोला तुम मिडिल में हो, ठीक है।
हेलो। हाँ। हेलो।
तो अब क्या ऐसा भी तुम्हारा प्लान है क्या फ्यूचर में कि मैं खुद का कुछ करूँ?
जी।
ऐसा भी प्लान है क्या? आप मुझे पहले क्लियर कर दो।
हाँ अगर हाँ सर अगर मतलब मौका मिल जाता है एक सिटी में हम लोग जैसे सेटल हो जाते हैं हम हम प्रोजेक्ट भी ले रहे हैं बा, बाकी मतलब क्लाइंट है हमारे पास एक दो तो ऐसा है कि अगर अच्छा क्लाइंट्स अच्छे बन जाते हैं तो फिर हम स्विच भी करेंगे मतलब खुद का भी करने का सोच रहे हैं।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। मैं सजेशन ये दूंगा क्योंकि अभी उमा आपकी वाइफ है और मेरी स्टूडेंट भी है, तो वो अभी जैसे BIM कर रही है, अच्छा कर रही है, ठीक है, वो टाइम निकाल के काफ़ी हार्ड वर्किंग है and she has good experience in structures also.
हाँ।
तो मेरा सेशन ये रहेगा कि ऑलरेडी उसके पास बहुत अच्छा स्ट्रक्चर का नॉलेज है, मैंने इंटरव्यू वगैरह ली है, मुझे पता है।
यस सर।
तो आ, आप ये प्लान कर सकते हो कि आप स्ट्रक्चर्स की ट्रेनिंग फिर से लो, ठीक है, आप अपनी जॉब को मत छोड़ो, जो भी बचा कुचा टाइम है उस पर पार्टिसिपेट करो।
जी। जी।
Already she has good experience in structures, लगभग पाँच साल का एक्सपीरियंस है उमा के पास। तो आप क्या कर सकते हो कि आप भी अगर स्ट्रक्चर सीख लेते हो, क्योंकि now she is trying to switch in BIM, बहुत अच्छी बात है।
हम्म।
तो एक उसके बाद BIM और स्ट्रक्चर दोनों हो जाएगा, तुम्हारे पास स्ट्रक्चर्स प्लस इंफ्रा हो जाएगा, ठीक है।
जी। हम्म। जी।
<coughs> इंफ्रा और बिल्डिंग लगभग लगभग सिमिलर ही होता है अगर लॉन्ग टर्म में सोचोगे तो, क्योंकि वर्क उसमें भी कराना है, वर्क उसमें भी कराना है, मैनेज उसमें भी करना है, मैनेज इसमें भी करना है, खुद से कुछ नहीं होता दोनों में, राइट। तो तो मैं ये सजेशन दूंगा आपको कि आप स्ट्रक्चर्स में अपना कैरियर बनाइए, और स्ट्रक्चर्स में बनाने के बाद फ्यूचर में अगर आपको एक साथ काम करें तो ज़्यादा मजा आएगा आपको, क्योंकि she can handle the BIM projects, you can handle the structures project.
यस सर। hmm.
Site का प्रोजेक्ट है तो भी आप जाके हैंडल कर सकते हैं।
तो
तो आप धीरे धीरे ना आप स्ट्रक्चर्स की तरफ जाइए, नो डाउट आपको स्टार्टिंग में प्रॉब्लम होगी।
हाँ सर।
कैसे होगा? क्योंकि स्ट्रक्चर्स में अभी आपका सैलरी है फिफ्टी थाउजेंड, स्टार्टिंग में आपको फिफ्टी या फिफ्टी के ऊपर कोई नहीं देगा, दोनों क्लियर बता दूं आपको।
हाँ सर। हम्म।
इसमें यह हो सकता है कि now if Uma got the good package in somewhere, suppose उसको सिक्सटी सेवेंटी कहीं लग जाता है अगर, तो आप अगर दो चार महीने के लिए आपको बैक आना पड़ता है, एक बैक गियर लगाइए,
बिल्कुल sir. हम्म। हम्म। हम्म।
चालीस तो मिल ही जाएगा आपका जो एक्सपीरियंस उसके हिसाब से, ठीक है, अगर आपने अच्छे से हैंडल कर लिया। Now if you start from forty और थर्टी फाइव, तो आपको दो, एक दो साल का एक्सपीरियंस लीजिए, इसके बाद आप अपना प्रोजेक्ट लेना स्टार्ट करिए, आर्किटेक्ट लोगों से कॉन्टेक्ट करिए, उनके प्रोजेक्ट उठाइए, <coughs> उमा को दीजिए वो करें, या फिर आप खुद को, आपके पास टाइम है तो आप करिए।
हम्म।
उसके बाद क्या करिए कि एक लोग जॉब करिए, एक लोग जॉब को छोड़ दीजिए।
हम्म।
जैसे कि अभी मैं जो जानता हूँ आप दोनों का जॉब कर रहे हैं, तो अच्छा ये होगा कि एक लोग जॉब को करें और एक लोग जॉब को छोड़ दें, ठीक है।
छोड़ दीजिए। जी सर।
उससे क्या होगा, जो जॉब को छोड़े वो प्रोजेक्ट को लाने की कोशिश करे, और जो जॉब को कर रहे हो पार्ट टाइम में प्रोजेक्ट करने के स्टार्ट करें, बाद में दोनों मिलके जैसा आपका फ्यूचर बनता है बनाइए।
हाँ। बिल्कुल।
ये ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप स्ट्रक्चर्स में करिए, निचोड़ यही है,
बिल्कुल सर।
ठीक है, चलेगा। एक क्वेश्चन भाई ले लेते हैं अरुण सैनी का, नहीं तो बोलेंगे सर मेरा क्वेश्चन।
जी।
ओके जी, मोस्ट welcome sir. अरुण आप अपना क्वेश्चन ले लीजिए भाई, और सॉरी अरुण सैनी आप क्वेश्चन पूछ लीजिए, फिर विश्व विश्वज पूछेंगे इसके बाद। यस अरुण बोलिए।
सर जैसे कि आपने सर जी मुझे बोला भी बीम करने बीम करना है तो बीम कर अब।
हाँ।
तो मैं सर जी बीम के अंदर क्या प्रोफाइल क्या करियर लूँ लूँ और मैं जल्दी से जल्दी जॉब की सॉफ्टवेयर को पहले सीख के ले सकता हूँ जी।
<laughs> revit सॉफ्टवेयर को सबसे पहले सीखो।
मतलब कि फिर उससे जॉब लग जाएगी मेरी सर जी जल्दी revit के
हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट ग्रोथ नहीं बोलूँगा, ग्रोथ के लिए तुम्हें टेकला सीखना पड़ेगा, navisworks सीखना पड़ेगा। मैं जॉब की बात कर रहा हूँ, जॉब पक्का लग जाएगी revit अगर सीख लेते हो तो। सिर्फ revit सीखो, मुझसे भी मत सीखो, यूट्यूब से सीख लो। यूट्यूब पे भी इतना कर, हाँ मतलब ठीक है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि जस्ट अगर आप यूट्यूब से भी सीख लेते हैं revit को अच्छे से, now you can get the job, ये फिक्स है, ठीक है।
नहीं मैंने ज्वाइन वो वो वो, वो कर रखा है ना जो मैंने ज्वाइन। हाँ जी। जी। और सर मैं किस कहाँ कैसे और किस प्रोफाइल पे जॉब करूँगा जी मैं? क्या मेरा गोप्रो
revit मॉडुलर, revit मॉडुलर या फिर BIM मॉडुलर की प्रोफाइल होती है, BIM मॉडुलर, उसी की जॉब आपकी लगेगी।
जी सर।
<coughs> चलेगा, एक क्वेश्चन विश्वास कर लेता हूँ।
और सर मतलब सैलरी सैलरी कितनी होगी सर मेरी स्टार्टिंग में?
बता तो दिया यार सैलरी को क्वेश्चन पहले भी बताया ना, अगर तुम अच्छी कंपनी को क्रैक करोगे तो तीस के ऊपर रहेगी, मिडिल कंपनी को कोशिश करोगे तो बीस से पच्चीस रहेगी, छोटी कंपनी को करोगे तो पंद्रह से बीस। वो कंपनी को टर्नओवर पे डिपेंड करना, salary depend on company turnover.
जी सर। और सर कैसे हायर करें मुझे, मतलब एमएनसी कैसे हायर करें मुझे?
आप revit सीख के मुझे, revit सीख के मुझे पोर्टफोलियो अपना बना के दिखाइए, फिर मैं इसके बारे में बताऊंगा, ठीक है।
एक ठीक है sir, thank you sir.
मुझे revit सीख के दिखाइए, मैं आपको जॉब के लिए पक्का गाइड कर दूंगा। चलेगा।
Ji sir, thank you thank you.
<coughs> Okay, विश्वास अपना क्वेश्चन पूछ लो दोस्त, थोड़ा पता नहीं क्यों यार खांसी याद आ रही है। <coughs>
Hello sir.
Yes विश्वास,
सर अ, मैं एक स्ट्रक्चर कंसल्टेंट के अंडर में काम कर रहा हूँ सर एक साल से।
करेक्ट,
उससे पहले सर मैंने लगभग एक साल काम करा है आरएमसी में।
ओके।
वो सर वो मैंने छोड़ के फिर स्ट्रक्चर में आने का मैंने सोचा था, फिर फिलहाल स्ट्रक्चर में कर रहा हूँ। एक साल हो गया, एक साल दो महीना तीन महीना हो रहा है सर यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। तो सर अब ऐसा ना मेरे को सर चेंज करना है, मेरे को आगे बढ़ना है सर यहाँ पे, मतलब लिमिट ये लोग का मतलब मेन सर कुछ फिलहाल पैसा का एक लिमिट हो, हो चुका है, इससे ज्यादा लोग बढ़ेंगे नहीं।
हाँ छोटी कंपनी है।
हाँ छोटी कंपनी है सर, मतलब लोकल कंसल्टेंट है और ये लोग अपना छोटा काम लेते हैं और कुछ कुछ गवर्नमेंट का छोटा काम लेते हैं सर ये लोग।
हाँ अब मुझे बता देना तुम स्टैट पे काम कर रहे हो कि एक्सेल पे कर रहे हो कि ईटैब पे कर रहे हो? एक्सेल या ईटैब स्टडी कर रहे होगे?
कुछ design कॉम्प्लिकेटेड design रहता है तो मैनुअल करते हैं, अ, उसके अलावा सब सर ईटैप्स और सेप में करता हूँ सर।
ईटैब और पे कर रहे हो। सॉफ्टवेयर तो अच्छा यूज कर रहे हैं फिलहाल। अब देखो इसमें,
हाँ सर वो लोग तो लाइसेंस वाला सॉफ्टवेयर यूज करते हैं सर सब।
हाँ क्यों नहीं, ईटैब्स का यूज करने का मतलब ये कि एडवांस लेवल का सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं।
अब देखो <coughs> तुम्हें ग्रोथ करना है, ऑलरेडी तुम्हारे पास स्ट्रक्चर्स का अच्छा एक्सपीरियंस है, तो अगर स्ट्रक्चर्स में, हाँ इसको अच्छा ही बोलते हैं, छह महीने से ज़्यादा हुआ मतलब अच्छा हो रहा है।
सर एक साल का।
अब मुझे ये बताना कि तुम उसमें इंजॉय करते हो क्या, मतलब कंपनी की ग्रोथ को छोड़ दो, पैसे को छोड़ दो, जस्ट स्ट्रक्चर्स के काम को करते हुए इंजॉय करते हो क्या?
हाँ सर। सर वो तो इंटरेस्ट है सर, वो इंटरेस्ट है बोल के मैं छोड़ के आया था।
इंटरेस्टिंग। ओके, तो बोलो।
तो अब सर ऐसा हो रहा है ना, मेरे को एक और कंपनी फिलहाल अप्रोच कर रहा है, वो भी आरएमसी कंपनी पे, वो भी मेरा होम लोकेशन पे जहाँ पे मैं कर रहा हूँ।
हाँ हाँ
वो सर ठीक ठाक ही पैकेज दे रहा है सर, थर्टी का पैकेज दे रहा है।
हाँ, बट यहाँ पर पंद्रह के आगे नहीं मिल रहा होगा, ऐसा है?
हाँ हाँ सर।
हाँ
अब सर मेरे को यही लग रहा है क्या, साथ में मैं ये भी सोच रहा हूँ सर, एमटेक करने के लिए सोच रहा हूँ।
करेक्ट। देखिए,
तो अब सर कंफ्यूजन मेरे को ये हो रहा है क्या अ, ये इसको थोड़ा हटा के आरएमसी में करूँ फिर जाके, क्योंकि मेरे को दो साल भी लगेगा भी उधर में सर एमटेक करने के लिए, क्योंकि सर रेगुलर तो करूँगा नहीं, किसी प्राइवेट कॉलेज से ऐसे करूँगा। तो हाँ सर वो मैं भी फिलहाल सोच रहा हूँ ये करने के लिए, तो ये सर क्या होगा, मतलब सही रहेगा या नहीं?
हाँ हर कोई ऐसे ही करता है।
तो सर अ, ये छोड़ के मैं फ्रीलांसिंग का कुछ अ, उठा सकता हूँ साथ में, क्योंकि सर ऐसा नहीं होगा दो साल में उधर कर रहा हूँ इधर सारा चीज़ मैं भूल जा रहा हूँ।
ओके, देखो इसमें एक चीज़ हो सकता है, विश्व विश्व में तुम कहाँ से हो तुम एग्जैक्टली?
सर वेस्ट बंगाल।
वेस्ट बंगाल से। मैं तुम्हें एक सजेशन ये दूँगा कि अगर बहुत ज़्यादा पैसे की प्रॉब्लम है तो मैं मना नहीं करूँगा आरएमसी में जाने के लिए, पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़, आरएमसी में जाना फ्यूचरिस्टिक पॉइंट से बहुत अच्छा नहीं है, ये जान लो। अभी तुम्हें पैसा मिल सकता है, अभी तुम्हें लग भी सकता है कि नहीं अच्छा है, ठीक है, अभी के हिसाब से तुम्हें तीस मिल जाएगा, चालीस मिल जाएगा, पैंतालीस मिल जाएगा, और उसके बाद जो ग्रोथ आरएमसी में बहुत लेस है, ठीक है। और ये चीज़ तुम स्ट्रक्चर्स में जो तुम पंद्रह पा रहे हो, ये बीस भी होगा, पच्चीस भी होगा, तीस भी होगा, पचास भी होगा, साठ भी होगा, लाख रुपए भी पाओगे।
सर।
<coughs> तो मेरा सजेशन ये तुमको रहेगा कि कोशिश करो कि अगर प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, तो अपने स्ट्रक्चर्स के नॉलेज को ही डेप्थ में लेके जाओ। क्योंकि देखो क्या करना है, एक तरीके से तुम अभी बोरिंग कर रहे हो, बोरिंग समझते हो,
हाँ सर।
पानी निकाल रहे हो, ठीक है। अब तुम्हारा क्या हो गया कि तुम काफी हद तक गए हो, पानी पाए भी हो, पहले एक जगह गए थे अच्छे से पानी पाए, फिर बाहर आए, दूसरी बोरिंग कर रहे हो जिसमें तुमको पानी मिलने लगा है, मजा आने लगा है, समझ में आने लगा, राइट।
जी सर। हाँ हाँ।
अब तुम बात कर रहे हो कि फिर से इसे बाहर आके इस वाले में फिर से जाऊँ क्या, ये बोरिंग में।
हाँ सर। हाँ प्रॉब्लम हो रहा है सर मेरा।
<coughs> अब जो इसमें जाकर तुम मेहनत करोगे, आना तो एट द लास्ट तुमको इसी में है,
इसी में हाँ सर, हाँ मेरे को किसी में सर मेन मेरा एंजॉयमेंट इसी में है।
ठीक है। तो अब उसमें टाइम वेस्ट मत करो, इसलिए मत करो कि पैसे ज्यादा मिले, छोड़ दो थोड़ा, अभी पैसे को साइड में रखो, क्योंकि <coughs> लॉन्ग टर्म में पैसा नहीं, फ्यूचर में डोमेन काम देता है। तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि स्ट्रक्चर्स में जाओ, स्ट्रक्चर्स में ही गहराई करो, उसी की डेप्थ पकड़ो, ई टैप सीखे हो तो स्ट्रैट सीखो, ई टैप सीखे हो तो ई टैप में डायनेमिक सीखो और डेप्थ लेवल पे जाओ, और पूरा जो दो महीने दो साल है पैसे देखो, एमटेक करो, बट साथ ही साथ स्ट्रक्चर्स में ही गहरा करो तो ज़्यादा फायदा होगा। क्योंकि लॉन्ग टर्म में ऐसा होगा कि भाई एक ही यात्रा कर रहे थे स्ट्रक्चर्स का, काफी लंबा गए, और यात्रा बार बार बदलोगे बाद में एक कंफ्यूजन हो जाएगा, यार आर एम सी में गए, फिर इधर गए, फिर इधर गए, तो कैरियर बहुत डिम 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 हो जाएगा। अच्छी कंपनी पकड़ो स्ट्रक्चर्स की, ये मेरा मतलब ओवरऑल सजेशन है। मत जाओ आरएमसी।
हाँ। अच्छा सर हाँ। तो सर
आरएमसी में ग्रोथ नहीं है, मैं बहुत से लोगों को जानता हूँ, मेरे दोस्त कई ढेर सारे हैं चालीस पैंतालीस पर रुके हुए हैं। पूछो अपने सीनियर्स से जो भी तुम्हारे हो, मेरे कई दोस्त हैं चालीस पैंतालीस पे से रुके हुए हैं, ग्रोथ ही नहीं हो रहा आगे।
अच्छा सर।
ठीक है, चलेगा। और ये जो स्ट्रक्चर्स में थे वो भले ही पैंतीस पा रहे थे, लेकिन वो कम से कम चालीस हजार पचास हजार रुपये बाहर से कमा ले रहे हैं। ठीक, कुछ तो ऐसे जो अपना खुद का सर्जरी कंसल्टेंट बन गए हैं, बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं। ठीक है,
सर एक चीज और, ये जो लोकल कंसल्टेंट वगैरह होते हैं सर, मतलब इसमें मान के चलिए सर, देखिए इसके लिए कि मेरे को जो इतना पता चला है सर, ये लोग जब काम करते हैं इसके लिए सर कम से कम आठ दस साल का एक वास्ट एक्सपीरियंस चाहिए, फिर जाके कंसल्टेंट के हिसाब से काम कर सकते हैं तो प्रॉब्लम नहीं होता है।
हाँ। हाँ। आठ से दस साल किस चीज के लिए लगेगा तुम्हें क्या लगता है?
सर मतलब किसी का अंडर में काम करके रहने के लिए, क्योंकि सर एक नॉलेज चाहिए होगा इंडिपेंडेंट बन के कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट में काम करने के लिए।
करेक्ट। देखो नॉलेज चाहिए, बट ये मत बोलो कि आठ दस साल। जैसे कि मैं बोलूँ कि अ, हमें इस तरह बॉडी बनाना है, बॉडी बनाने के दो मेथड है।
अच्छा।
मैं आज से स्टार्ट करूँ, दो साल बाद, दो साल तक धीरे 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 करता रहूँ, है ना। और वही एक और तरीका है कि जो मैं आज से दो साल तक एक एक घंटा कर रहा था, उसके जगह डेली छह घंटा करूँ, हार्डली तीन महीने बाद बॉडी दिखने लगेगी कि नहीं दिखने लगेगी?
हाँ सर वो तो ठीक है।
ठीक है, तो जरूरी नहीं कि हम दस साल अपने जीवन का खराब करें। जीवन कितने साल जीने वाले हो, पच्चीस तक के हो गए होगे। ठीक है, <laughs> कितना जियोगे?
हाँ सर।
काम करने की उम्र पच्चीस ही और है। ठीक है, उसके बाद तो रिटायरमेंट है, पता नहीं उसके बाद कौन है कौन नहीं है, बुरा मत मानना बट ये सच है।
हाँ सर वो तो है।
तो अब <laughs> पच्चीस साल की जिंदगी में तुम दस साल अगर दे दोगे एक्सपीरियंस सीखने को, तो बचा कितना, पंद्रह।
वो
और मेरा जो यंग ब्लड है वो तो चला गया ना, पैंतीस का होने के बाद यंग ब्लड तो चला गया।
हाँ हाँ सर वो तो है। नहीं सर मैं क्योंकि सर अ, मेरा यहाँ पे मतलब जब मैं आता हूँ सर सिलीगुड़ी से, यहाँ पे सर जितना भी कंसल्टेंट है तीन चार जो भी है सर, मैंने सर सबसे बात करा है सर ऐसे मतलब कैसे क्या कर सकते हैं नहीं कर सकते सर।
हाँ। हम्म,
तो वही बात है सर, जिनके पास ज्यादा एक्सपीरियंस है, मान के चलिए जो भी पचास साल के ऊपर है जिनका ज्यादा एक्सपीरियंस है, उनको इन जनरल से ज्यादा प्रेफर करते हैं साइट वाले, या मतलब उनको कंसल्टेंट रखना, ये चीज सर मैंने देखी है।
हाँ। नहीं, इसमें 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 क्या इसमें क्या होता है ना विश्व, अभी जैसे कि तुम अभी एक छोटी कंपनी में काम कर रहे हो, ठीक है। मेरे कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि दो साल ईटैप पर ही काम किए हैं, लेकिन इतना सीखे हैं, इतना सीखे हैं कि उनके बाहर से ईटैप निकलता है, इतना एक्सपीरियंस हो गया है उनको।
हाँ।
क्यों? क्योंकि सुबह से शाम तक वो प्रोजेक्ट ही प्रोजेक्ट कर रहे हैं, वो भी high rise G plus forty, G plus thirty, तुम्हारे वेस्ट बंगाल के कई ढेर सारे लड़के हैं जो कि G plus forty, G plus thirty, G, अभी एक लड़का है जी प्लस फोर्टी फाइव का design किया हुआ है, ठीक है, जे डब्ल्यू करके कंपनी है, पुणे वाले लोग जानते होंगे। तो वो बात करके ही आइडिया लगता है कि इनका नॉलेज बहुत हाई लेवल पर आ चुका है।
जी हाँ सर।
वो बोलते हैं सर अभी ईटेप पी चुके हैं हम लोग, ठीक है। तो ये मत सोचो कि मुझे पचास साल में ही उपलब्धि मिलेगी, ये सोचो कि मुझे पचास साल वाला एक्सपीरियंस पांच साल में कैसे निचोड़ लूं, ठीक है।
हाँ सर मेरा भी टारगेट वही है सर, जितना मतलब मेहनत करके जितना जल्दी मतलब कर सके सर।
यस करेक्ट। तो स्ट्रक्चर्स में करो, आरएमसी को छोड़ दो, अभी के लिए पैसा मत देखो, लॉन्ग टर्म का पैसा देखो, ठीक है।
तो सर अ, मैं अभी वही सोच रहा हूँ सर, मान के चलिए अभी जैसे कि यहाँ पे एक एक साल द- सवा साल हो गया है सर सर अब मेरे को इधर से निकलना है तो अब इसके लिए क्या सर मेरे को निकलना है इधर से मेन।
हम्म करेक्ट। निकलना है तो बड़ी सिटी को पकड़ो। अगर तुम अभी शादीशुदा नहीं होगे जहां तक है, अभी तुम चांस मारो कि तुम्हारा बाहर हो, मुंबई में आओ, पुणे में जाओ, बेंगलोर में सोचो, ठीक है, कोलकाता में सोचो, कुछ बड़े शहरों में जब जाओगे तो वहाँ क्या होता है, बड़े प्रोजेक्ट होते रहते हैं।
हाँ
जब बड़े प्रोजेक्ट में काम करते हो तो कॉन्फिडेंस ज्यादा आता है, ठीक है। अब तुम अगर एक छोटे से गांव में हो, वहाँ बीस हजार रुपये कमा रहे हो, तुम्हें लगे बहुत अच्छा चल रहा है यार, ठीक है।
हाँ
शहर में गए वहाँ पर अ, क्या बोलते हैं, खाना बनाने भी अस्सी हजार रुपये कमा रहे हैं, तुम्हें लगे यार बहुत और कम मेहनत करना पड़ेगा।
हाँ
तो बड़े शहर में जाओगे, बड़े प्रोजेक्ट पे काम करोगे तो विश्व कॉन्फिडेंस अपने आप बढ़ेगा।
हाँ सर वही मैं सोचा हूँ सर। सर कोलकाता में मैंने तो ट्राई करा है सर, एक कंपनी में बात भी किया था, लेकिन कोलकाता में सर ये लोग का वही एक ही है सर, मतलब बहुत ज्यादा है नहीं पैकेज। तो मैं सर मैंने भी सोचा है सर बैंगलोर के करीब या जाऊँ या अ, कुछ नोएडा की तरफ और नहीं तो पुणे की तरफ देखूँ सर।
करेक्ट, जाना चाहिए।
तो सर उसमें अप्लाई सर अप्लाई भी मेरे को करना है सर, मतलब मैं क्या करूँ सर, इसका कोर्स चालू करूँ?
पहले स्ट्रक्चर्स का एक अच्छा पोर्टफोलियो ज्वाइन करो। अगर तुम्हारा बैलेंस अलाउ करता है तो तुम गुरुकुल में आ जाओ, स्ट्रक्चर्स के बहुत फायदा होगा। तुम्हारा जल्दी जॉब इसलिए लगेगा क्योंकि तुम्हारा ऑलरेडी एक्सपीरियंस भी है, प्लस तुम अवेयर भी हो इस चीज को लेके कि मुझे स्ट्रक्चर्स में ही करना है, ठीक है।
हाँ
तो अगर तुमको कॉन्फिडेंस लेना है और बेहतर तरीके से, मतलब इंटरव्यू में क्या पूछते हैं, अब इंटरव्यू क्वेश्चन क्या पूछते हैं, why we do the P delta effects analysis, why we check the time history analysis, इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं।
ji
अब इसका आंसर क्या देना चाहिए, what is second order analysis, question ये पूछते हैं स्ट्रक्चर्स में। तो हम काम बहुत कर रहे हैं बट हमको इसका आंसर नहीं पता तो फिर इंटरव्यू तो क्रैक नहीं होगा,
जी सर।
राइट। तो इसके लिए तुम गुरुकुल में आ जाओ, स्ट्रक्चर्स वाला जो गुरुकुल बीस अक्टूबर से चल रहा है। बाकी तुम इसके थ्रू बीम के पुणे वगैरह में तो आराम से जॉब पा जाओगे, ठीक है, स्ट्रक्चर्स में सॉरी, और मुंबई में पा जाओगे। तो शिफ्ट करो, बड़े शहर में आओ, बड़ी कंपनी में जाओ। और अभी जैसे कि बहुत से बड़ी कंपनियां हैं, तो बड़ी कंपनी में जाओगे ना तो अपने आप कॉन्फिडेंस अपने आप बढ़ता है। जो कंपनी जी प्लस फाइव ही कर रही है वो कॉन्फिडेंस कहाँ से देगी भाई, उनका <laughs> उनका स्ट्रक्चर फेल ही नहीं करेगा।
जी सर वही प्रॉब्लम मेरे को वहीं पे हो रहा है।
अच्छा फेल नहीं करेगा तो सीखोगे कैसे?
जी सर नहीं जी सर मैं खुद मतलब कुछ design कर रहा हूँ सर यार इतना कंजर्वेटिव design कर देता हूँ सर मतलब मेरे को खुद मतलब बाद में लगता है क्या मतलब ये रिसोर्स का वेस्ट वेस्ट कर रहा हूँ सर यही लगता है मेरे को।
जब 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 सेकेंड ऑर्डर एनालिसिस हुई ही नहीं, फर्स्ट ऑर्डर एनालिसिस पे नॉर्मल जोन थ्री जोन फोर के प्रोजेक्ट कर रहे हो, जोन टू के प्रोजेक्ट कर रहे हो, पास होना ही है,
हाँ सर।
ठीक है। फिर उसमें लर्निंग कहाँ है?
और क्यों इतना गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट सर मतलब कुछ भी वो लोग का रहता है इतना क- ना वो लोग सर ये करने के लिए वो लोग ऐसा भी होता है कुछ कभी कभार
वो लोग अर्थक्वेक भी तो अलाउ नहीं करते, कई बिल्डिंग्स में बोलेंगे बिना अर्थक्वेक के कर दो, तो बिना अर्थक्वेक के करोगे तो वो स्वाभाविक सी बात है पास ही करेगा।
हाँ नहीं साथ में करते हैं सर वो क्योंकि मैक्सिमम काम लोग गुवाहाटी गुवाहाटी का सिक्किम का।
नहीं, कुछ कंपनियाँ जो होती है, जो कुछ कंपनियाँ होती, गुवाहाटी तो जोन फाइव में है।
हाँ गुवाहाटी सर सिक्किम का भी काम एक्चुअली लेता है सिक्किम गवर्नमेंट का हो गया।
हाँ नहीं, जोन फाइव का तो एक्चुअली नियम ये है कि पंद्रह मीटर के ऊपर अगर बिल्डिंग है तो उसमें डायनेमिक में जाओ, क्योंकि जोन फाइव सबसे रिस्की जोन है।
हाँ।
हम लोगों ने एक प्रोजेक्ट किया था, दत्ता प्रोजेक्ट नाम से ही था, तो वो वहाँ का था, जोन फाइव का था, मुझे अभी याद आ रहा है। तो हम लोगों ने पूरा उसमें डायनेमिक एनालिसिस किया हुआ था, ठीक है। चलो इसको समराइज करते हैं विश्वज, तुम स्ट्रक्चर्स में करो, बेस्ट रहेगा, और मेरी टीम से हेल्प ले लेना, ठीक है।
ठीक है सर, बात हाँ सर।
और कोई डाउट रहेगा ना तो इनको बोल देना, हमसे बात करा देंगे, ठीक है।
ठीक है सर।
एक क्वेश्चन ले लेता हूँ मनीष का, और अभी आप अरुण मैसेज करिए, क्वेश्चन सबका नहीं ले पाऊंगा।
ओके thank.
एक मनीष का लास्ट क्वेश्चन ले लेता हूँ, इसके बाद आज का नमस्ते करते हैं। नेक्स्ट संडे को फिर रखेंगे, तो बुरा मत मानो, बट अभी मेरा तबीयत सही में डाउन नहीं है, <laughs> डाउन है, ठीक है। मनीष अपना क्वेश्चन पूछ लो भाई, आप अपना हैंड रेज किए हो, कोई क्वेश्चन है आपको? और क्या बोलते हैं, बाकी लोगों की रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। यस मनीष बोलो।
नो सर, मेरा कोई क्वेश्चन नहीं है।
ओके, आपने हैंड रेज किया था इसलिए मैंने बोला।
एक्चुअली सर मैं अभी नया हूँ, अभी मेरे को बेसिकली बेसिकली कुछ पता नहीं है इस बारे में।
किस चीज़ में नए हो, civilengineering में?
जी सर।
कब पास आउट हुए?
सर अ, अभी मेरा फाइनल ईयर है इस साल।
फाइनल ईयर। तो आगे तुम क्या प्लान कर रहे हो, स्ट्रक्चर्स में जाना है या फिर बीआईएम में जाना है या फिर साइट पर जाना है, क्या कुछ सोचा है?
सर बीआईएम में जाना है सर।
ओके, <clears throat> कहाँ से कर रहे हो engineering?
मैं सर एनआईटी पटना।
अच्छा, बहुत बढ़िया। और अभी तुम शायद स्टेशन पे भी हो,
जी सर।
ठीक है। तो बीआईएम में जाना है तो दोस्त बीआईएम की आपको ट्रेनिंग चलती है, ठीक है।
जी सर।
वो <clears throat> ट्रेनिंग फोर मंथ की इंटर्नशिप होती है, इसका नाम है गुरुकुल इंटर्नशिप, ठीक है।
जी सर।
तो इसमें मेरे गाइडेंस में आप पाँच घंटे डेली ट्रेनिंग करते हो।
जी सर।
जब भी आपका माइंडसेट बन जाए कि सर प्रॉपर मुझे बीआईएम के लिए गाइड कर दीजिए, तो चार महीने के लिए मेरे पास आ जाना, एक्सपर्ट बन जाओगे, ये फिक्स मेरी गारंटी है।
जी सर। हम्म, जी सर।
और जॉब तो लग ही जाएगी, कोई दिक्कत नहीं, जब नॉलेज हो जाएगा तो जॉब कौन नहीं लगेगा।
जी सर पैकेज वगैरह क्या होता है इसका बेसिकली?
पैकेज ब्रदर डिपेंड करता है कंपनी, जैसे कि अगर तुम ए एस सिस्टम है, ए कॉम है, रैमबॉल है, इनके पैकेज we construct है, इनके पैकेज छः लाख सात लाख आठ लाख के है, ठीक है। इवन दस दस लाख के पैकेज दार है, दस लाख का पैकेज देती है। लेकिन ये डिपेंड करता है किस कंपनी का आप इंटरव्यू क्रैक कर रहे हो। कंपनी का जो टर्नओवर है वो डिसाइड करता है पैकेज।
ओके। जी सर।
जी।
जैसे कि अगर कोई जियो में काम कर रहा है, कभी सुनोगे दस हजार की सैलरी पा रहा है? नहीं पाएगा, ठीक है।
नहीं सर।
क्यों? क्योंकि रिलायंस का एक स्टैंडर्ड, उनका टर्नओवर बहुत हाई है, तो उनका मिनिमम पैकेज भी एक नॉर्मल कंपनी से बहुत ज्यादा रहेगा।
जी सर।
एक कंपनी एक किंडर जॉय जो चॉकलेट बनाती है, सुना है क्या आया, उसके ऑफिस बॉय जो पानी पिलाता है उसकी सैलरी स्टार्ट होती है चौबीस हजार रुपए से, ठीक है।
जी सर। जी सर सुना हूँ। जी सर।
अब यही चौबीस हजार कुछ कंपनियों का स्टैंडर्ड सैलरी है और उसके ऑफिस,
उसका तो सर अपना ब्रांड ब्रांड के ऊपर डिपेंड करता है कंपनी का भी तो।
यस वही बोला, ब्रांड मतलब टर्नओवर, ब्रांड बन कहाँ से रहा है, टर्नओवर से तो बन रहा है,
जी सर।
ठीक है। तो ये टर्नओवर पे डिपेंड करता है कि आप किस लेवल की कंपनी का इंटरव्यू फोड़ते हो। और बाकी तुम्हें जब भी रहेगा कि बी में सर करना है, कांटेक्ट कर लेना, मेरी टीम तुम्हें गाइड कर देगी, और टच में रहोगे तो ऑलरेडी तुमको पता चलता रहेगा, ठीक है।
हम्म, Okay sir okay sir.
चलो भाई, इस महीने में अभी गला सूख गया है, आज यहीं पर रखते हैं।
सर हर स, सर हर संडे को करते हैं क्या आप गूगल मीट पे?
लगभग हर संडे, अभी हर संडे का प्लान किया हुआ है, नेक्स्ट संडे भी करेंगे, बट हर संडे का भी कमिट नहीं कर रहा हूँ मैं, बीच में नहीं हो पाया तब कमिटमेंट बड़ी बात होती है, अभी कमिट नहीं कर रहा हूँ, बट नेक्स्ट संडे कमिट है, ठीक है।
हम्म, हम्म, Okay sir.
ओके जी, चलो।